आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के वीकली वेबिनार में। KJ Classes का जो वीकली वेबिनार है पिछले डेढ़ साल से हम चला रहे हैं, इसमें डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक कवर करते हैं। और आज की सीरीज में जो आज का हमारा टॉपिक है, मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, वो मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है हमारा RCM का। RCM का रिवर्स चार्ज का टॉपिक है हमारा। अब ये वाला जो टॉपिक है रिवर्स चार्ज का, इसे पढ़ाने के लिए जो स्टडी मटेरियल यूज कर रहे हैं, जो हमने बड़ी मेहनत से लगभग इस बुक को बनाने में तीन महीने लगे, ठीक है ना। जनवरी में ये बुक बनाना शुरू करी और एक अप्रैल को ये रिलीज हुई, तो लगभग तीन महीने का समय पूरा इस बुक को लगाने बनाने में लगा। लेकिन तीन महीने के बाद जो ये किताब बनकर आई, अगर जिन लोगों के पास ये किताब होगी या जिन लोगों को ये किताब मिल गई होगी, अगर वो इसे पढ़ेंगे, ठीक है ना, तो उन्हें लगेगा कि हाँ वाकई में किताब में मेहनत है। ये किताब कलरफुल बुक है और इसमें पूरी कोशिश की गई है कि जो RCM से रिलेटेड कुछ भी चीजें हैं वो सारी चीजों की आपको जानकारी हो जाए। तो आज का जो हमारा सेशन होगा, आज का जो हमारा वेबिनार होगा, इसी बुक के माध्यम से चलेगा। अब ये क्या कहता है रिवर्स चार्ज, अब इसमें हमें पढ़ना क्या है। वैसे ये बुक इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक अपडेट है और उसके बाद कोई भी अमेंडमेंट इसमें नहीं आई है, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। अब ये जो RCM का टॉपिक है, ये RCM का टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है क्यों, ये RCM का टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है क्यों, इसकी जरूरत क्यों है, इसकी ऐसी क्या जरूरत पड़ गई कि हमने इसके ऊपर वेबिनार, ठीक है ना। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे किस किस पर RCM लगता है, ठीक है। वैसे तो इस बुक के एक सौ छत्तीस पेज है, वैसे तो इस बुक के एक सौ छत्तीस पेज है, लेकिन हमारी कोशिश ये रहेगी कि आज आपको मोटा मोटा लगभग दो घंटे में आइडिया दे दे कि RCM क्या है। अगर आप पूरे एक सौ छत्तीस पेजों को पढ़ना चाहेंगे, अगर आप चाहते हैं कि पूरे एक सौ छत्तीस पेज हमें कोई पढ़ा दे बिठाकर, तो हमारा कल से हमारा कल से ठीक है ना, पांच दिन का दस घंटे का स्पेशल कोर्स RCM पे चल रहा है, ठीक है ना, जो कि सोमवार शाम को सात से नौ बजे से स्टार्ट होगा। पांच दिन की क्लास होगी, दस घंटे की क्लास होगी, ठीक है ना, दस घंटे की क्लास होगी। आज की रिकॉर्डिंग भी हम उस वाले बैच में देंगे और लाइव क्लास होगी, प्लस में रिकॉर्डिंग भी मिलेगी। तो अगर किसी ने अभी तक उस कोर्स में एनरोलमेंट नहीं कराई है तो वो आज ही करा ले, क्योंकि कल से वो बैच स्टार्ट है। चलिए, तो आज हमारे को पढ़ना क्या है इस वाली बुक में, तो पहला हमारे को पढ़ना है, ठीक है ना, हमारे को पहला पढ़ना है कि भाई नीड ऑफ RCM, कि भाई RCM की जरूरत हमारे को क्यों पड़ी जीएसटी में। और मैं आपको बता दूं, ये जो RCM की कहानी है, ये जो RCM की कहानी है, इस चीज को आपको समझना है कि ये जो RCM की कहानी सिर्फ, ठीक है ना, ठीक है ना। RCM की जो कहानी है वो सिर्फ जीएसटी में नहीं थी, ये RCM की कहानी सर्विस टैक्स में भी थी। अगर आप पुराने लोगों की बात करेंगे तो सर्विस टैक्स में भी RCM की कहानी है, ठीक है। तो आपको इस बात को समझना है कि खाली ये वाली कहानी सिर्फ जीएसटी में नहीं है, ये सर्विस टैक्स में भी थी। तो सर ये RCM लगता क्यों है, इसकी नीड क्या पड़ी, तो मैं आपको कुछ कारण बताऊंगा। सर ये कारण क्यों बता रहे हो आप RCM के लिए, ठीक है। RCM के लिए कारण इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जब तक आप इसके कंसेप्ट को नहीं पढ़ोगे, जब तक आप इसके कंसेप्ट को नहीं पढ़ोगे तब तक आपको क्लियर नहीं होगा कि किस एंट्री में क्या है। तो अगर हम बोले कि भाई रिवर्स चार्ज की नीड क्या है, तो पहली इसकी जो नीड है, अगर हम टैक्स पेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, अगर हम डिपार्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, तो हर व्यक्ति की अलग अलग नीड है, हर व्यक्ति की अलग अलग नीड है, ठीक है। क्या क्या अलग अलग नीड है मैं आपको बता दे रहा हूं। अगर हम टैक्स पेयर के व्यू पॉइंट से देखें तो हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल लिया है कि बहुत सारे बहुत सारे एलआईसी एजेंट ऐसे हैं, बहुत सारे एलआईसी एजेंट ऐसे हैं जिन्हें साल भर में कमीशन मिलता है दो लाख रुपए, चार लाख रुपए, छह लाख रुपए, इस तरीके से उन्हें कमीशन मिलता है, ठीक है ना। अब अगर अगर हम ये कह दे कि भाई कमीशन के ऊपर जीएसटी लगेगा, क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि भाई कमीशन के ऊपर जीएसटी आए, लेकिन अगर हम यहाँ पर इस लोगों को ये कह दे कि सब लोगों को रजिस्ट्रेशन कराना है, ठीक है ना। जैसे अगर हम एग्जांपल बात करें जीटीए की, अगर हम बात करें जीटीए की, तो जीटीए कभी भी ऑर्गेनाइज सेक्टर नहीं रहा, जीटीए कभी भी ऑर्गेनाइज सेक्टर नहीं रहा। तो गवर्नमेंट ने कहा यहां से टैक्स लेना बड़ी दिक्कत वाली बात है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि भाई हम सप्लायर से, ठीक है ना, हम सप्लायर से टैक्स नहीं लेंगे, हम किससे टैक्स लेंगे, रिसीवर से। तो अगर हम यहाँ पर टैक्स पेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो यहाँ पर कंप्लायंस बर्डन से व्यक्ति सेव हो जाता है कि अगर कोई व्यक्ति एक्सक्लूसिवली, अगर कोई व्यक्ति एक्सक्लूसिवली एंगेज्ड है ऐसी सप्लाई करने में जिस पर RCM एप्लीकेबल है, तो उसे गवर्नमेंट ने बोला है जब तुम्हारे ऊपर RCM एप्लीकेबल है तो तुम्हें जीएसटी कराना ही नहीं है, रजिस्ट्रेशन ही नहीं कराना। तो यहां पर इस चीज को समझो, गवर्नमेंट ने कुछ लोगों को रिलैक्सेशन दिया। जैसे आप मेरी बात को समझना, जैसे आप मेरी बात को समझना, लेट सपोज मैं एक ऑथर हूं, मैं एक ऑथर हूं, मैं एक किताब लिख रहा हूं, मैंने एक किताब लिख दी। अब किताब लिखने से मैंने कहा भाई मेरी किताब छाप दो, ठीक है ना। तो मेरी किताब लेट सपोज करो टैक्समैन ने छाप दी, और टैक्समैन में वो मेरी किताब एकदम से, ठीक है ना, धूम मचा दी, और टैक्समैन ने मुझे पैसे दे दिए तीस लाख रुपए। किस चीज के? कि भाई तुमने किताब छापी है, तुम्हारी इतनी कॉपी बिक गई, रॉयल्टी ले लो। अब जब मुझे तीस लाख रुपए की रॉयल्टी आ गई, अब गवर्नमेंट मुझे कह रही है कि ऐसा करो तुम ना पढ़ाई लिखाई छोड़ के अपना जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराओ, टैक्समैन को बिल भेजो। तो गवर्नमेंट ने कहा यार ऐसे व्यक्ति को डिस्टर्ब मत करो, ऐसे व्यक्ति को डिस्टर्ब मत करो, इसे मत बोलो रजिस्ट्रेशन कराने को, इस वाली सर्विसेज पर RCM लगा दो। RCM लगाने का मतलब क्या है कि RCM लगाने का मतलब ये है कि अगर इस सर्विस पर RCM लग जाएगा, ठीक है ना, तो टैक्समैन को टैक्स देना है, टैक्समैन को लीगल कंप्लायंसेस करने हैं, कपिल जैन को छोड़ दिया जाए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, टैक्स पेयर के व्यू पॉइंट से उसे कंप्लायंस बर्डन से मुक्ति मिल गई। और अगर हम यहाँ पर देखें डिपार्टमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू, तो डिपार्टमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस। अब यहाँ पर हर एलआईसी एजेंट को पकड़ना बड़ा मुश्किल है। अगर आप देखोगे हर एलआईसी एजेंट को पकड़ना बड़ा मुश्किल है, लेकिन क्या एलआईसी कंपनी को पकड़ना आसान है? Answer is yes. तो उन्होंने कहा बीस बीस बाईस बाईस लाख वाले जिन लोगों को कमीशन आ रहा है एलआईसी एजेंट, हो सकता है ये पूरे हिंदुस्तान में दस लाख हो। तो गवर्नमेंट कह रही है तुम्हें क्यों कंट्रोल करें, हम तो एलआईसी को कंट्रोल कर लेंगे, तो इनकी सर्विस पर RCM लगा दो, इनकी सर्विस पर RCM लगा दो। तो गवर्नमेंट ने अपने सुविधा के लिए, एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए कुछ लोगों पर RCM लगा दिया, ठीक है ना। अब यहाँ पर इस चीज को समझना जो मैं सेकंड पॉइंट बता रहा हूं, यहां पर मैं सेकंड पॉइंट बता रहा हूं कि कई बार जो हमारा सप्लायर होता है वो गवर्नमेंट की पहुंच से बाहर होता है। Supplier falls outside the jurisdiction of government, मतलब कि कोई भी जो हमारा सप्लायर है वो इंडिया से बाहर बैठा है, हमारा सप्लायर इंडिया से बाहर बैठा है। अब अगर सप्लायर से ही टैक्स लेना है तो गवर्नमेंट उससे ले नहीं सकती, क्योंकि वो तो बाहर बैठा है इंडिया से बाहर। तो गवर्नमेंट ने कहा अगर ऐसा कोई व्यक्ति इंडियन रिसिपेंट है और अगर वो इंपोर्ट ऑफ सर्विस कर रहा है तो हम उस पर भी RCM लगा देंगे। जैसे एग्जाम्पल बताओ मुझे, कोई कोई मुझे एग्जाम्पल बताओ, कौन से एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं यहाँ पर, कौन से एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, ठीक है ना, यहाँ पर कौन से एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं, बोलो फटाफट से। हाँ जी, अगर आपने कोई लेट सपोज जोहो की सर्विस ले ली, अगर
या लाइसेंस फी ले रखा है किसी पार्टी से, फॉरेन पार्टी से रॉयल्टी ले रखा है, वो सब पे अपने को लग जाएगी।
हाँ, तो यहाँ पर इस चीज को समझो कि गवर्नमेंट ने क्या बोला कि भाई ये वाला जो सप्लायर है हमारी जुरिडिक्शन से बाहर है, हम इस पर आपसे जीएसटी ले लें। तीसरी चीज हम क्या बात करते हैं, ठीक है ना, अगर यहाँ पर इस चीज को समझो, when the supplier being small supplier exempted from registration, ठीक है ना। अब मान लो अगर मैं एलआईसी का ही एग्जांपल लूं तो यहां पर होता क्या, यहां पर कमीशन दो दो लाख भी बहुतों को मिल रहा है, चार चार लाख भी बहुतों को मिल रहा है। तो गवर्नमेंट को पता था कि अगर मैंने दो दो लाख चार चार लाख रुपए पर, ठीक है ना, इस वाली सर्विस पर RCM नहीं लगाया तो ये लोग तो क्या रजिस्ट्रेशन कराएंगे? आंसर इज नो। जब ये रजिस्ट्रेशन ही नहीं कराएंगे, गवर्नमेंट को रिवेन्यू ही नहीं आएगा। लेकिन अगर इनकी सर्विस पर RCM लगा दो, अगर इनकी सर्विस पर RCM लगा दो तो दो दो लाख चार चार लाख वाले पर भी, दो दो लाख चार चार लाख वाले पर भी, ठीक है ना, सामने वाले को टैक्स देना पड़ जाएगा। जैसे एग्जाम्पल समझो, आप में से बहुत सारे एडवोकेट्स ऐसे होंगे जिनकी साल की रिसिप्ट बीस लाख से कम होगी। एग्री कर रहे हो या नहीं?
आपकी बीस लाख से कम होगी कई सारे एडवोकेट्स की रिसिप्ट। अब एडवोकेट्स की रिसिप्ट बीस लाख रुपए से कम है तो मैंने Advocate से कोई सर्विस ले ली, तो भाई क्या वो रजिस्ट्रेशन कराएगा? आंसर इज नो। क्या गवर्नमेंट को टैक्स जाएगा? आंसर इज नो। लेकिन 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 अगर मैं Advocate की सर्विस पर RCM लगा देता हूं, अगर मैं Advocate की सर्विस पर RCM लगा देता हूं तो उससे होगा क्या, मुझे कंपनी एज ए कंपनी मुझे टैक्स देना पड़ जाएगा, मुझे एज ए कंपनी टैक्स देना पड़ जाएगा। तो इसलिए जो यहाँ पर स्मॉल टैक्स पेयर एग्जेम्प्टेड होते हैं रजिस्ट्रेशन से, उन्हें भी गवर्नमेंट ने पकड़ लिया, ठीक है ना जी। और यहाँ पर लास्ट रीजन क्या होता है, अगर गवर्नमेंट को लग जाए कि भाई सप्लायर जो है, सप्लायर जो है वो लीगल प्रोविजन के कंप्लाइंस नहीं करेगा, सप्लायर जो है लीगल प्रोविजन के कंप्लाइंस नहीं करेगा, तो उस वाले केस में भी गवर्नमेंट RCM लगा देती है, ठीक है जी। अब यहाँ पर मुद्दा आया, आ, सुनील शर्मा जी कह रहे हैं सर लिंक भेज दो RCM क्लास का। शर्मा जी तुम्हें लिंक नहीं मिला दिल्ली से, सारी दुनिया को लिंक मिल गया। कितने लोग कल की क्लास में रजिस्टर्ड भी हो गए हैं, ठीक है ना भाई। इन्हें लिंक भेज दो शर्मा जी को, ठीक है ना, ऐप का लिंक भेज दो। ट्रिपल नाइन का कोर्स है, प्लस में उस पर जीएसटी है, तो भैया जीएसटी का आईटीसी ले लेना, एक सौ अस्सी रुपए का जीएसटी है खाली, कोई ज्यादा बड़ा है नहीं, तो लिंक से पेमेंट करते हैं, ठीक है। चल अब हम अगली बात करते हैं कि सर हमें नीड तो क्लियर हो गई, हमें नीड तो क्लियर हो गई भैया कि RCM लगता क्यों है, ठीक है ना। अब मुद्दा ये आया कि सर इसके Basic provisions कहां से पढ़ेंगे, तो भैया Basic provisions जो इसके आप पढ़ोगे सेक्शन नाइन थ्री और नाइन फोर दो ही RCM के सेक्शन है। सेक्शन नाइन थ्री और नाइन फोर दो ही RCM के सेक्शन है। सर क्या नाइन फाइव RCM है क्या? Answer is no, answer is no. Nine five को कभी भी आप RCM का सेक्शन नहीं कहेंगे, ठीक है ना। RCM के पूरे GST Act में दो ही सेक्शन है। अगर मैं सीजीएसटी की बात करूंगा तो नाइन थ्री नाइन फोर, और अगर मैं IGST की बात करूंगा तो five three five four. Nine three nine four और फाइव थ्री फाइव फोर। जो हमारा नाइन फाइव है, ठीक है ना, CGST Act का, या फाइव फाइव है IGST Act का, वो RCM के सेक्शन नहीं है, ठीक है ना, वो ई कॉमर्स ऑपरेटर के, ठीक है। अब इसके अंदर हमने क्या करा है, आपको कोई भी डेफिनेशंस की नीड है जो कि हम इस चैप्टर्स में यूज करेंगे तो उनका रेलिवेंट, ठीक है ना, क्लोज दे दिया हमने आपको, हमने रेलिवेंट क्लोज दे दिया। तो कुछ डेफिनेशन तो एक्ट में लिखी हुई है, कुछ डेफिनेशन तो एक्ट में लिखी हुई है, लेकिन कुछ डेफिनेशन जहां पर नोटिफिकेशन आई है वहां पर ही लिखी हुई है, ठीक है ना। तो कई बार लोगों को यह कंफ्यूजन होता है कि सर आ, हम RCM पढ़ तो रहे लेकिन इसका क्या मीनिंग होगा, सर इसका क्या मीनिंग होगा। जैसे कई लोगों को जब मैं RCM की एंट्री पढ़ाऊंगा तो वहां पर एक वर्ड आएगा बॉडी कॉर्पोरेट, ठीक है ना। तो बॉडी कॉर्पोरेट किसे कहते हैं, ये RCM की नोटिफिकेशन में है, बॉडी कॉर्पोरेट किसे कहते हैं वो RCM की नोटिफिकेशन में। रिवर्स चार्ज किसे कहते हैं वो सेक्शन की नोटिफिकेशन में, तो सॉरी जो हमारा सेक्शन टू और, और उसकी जो क्लोजेज है उसमें। इसी तरीके से जब भी कभी आप RCM को पढ़ोगे तो RCM को पढ़ने का अब फ्लो चेंज करना है, ठीक है ना। RCM को पढ़ने का फ्लो चेंज करना है। सर कैसे फ्लो चेंज करना है? अच्छा ये बताओ, अच्छा ये बताओ जीएसटी का चार्जिंग सेक्शन कौन सा है? जीएसटी का चार्जिंग सेक्शन कौन सा है? फटाफट से बताओ, जीएसटी का चार्जिंग सेक्शन कौन सा है? सर जीएसटी का चार्जिंग सेक्शन है नाइन, चार्जिंग सेक्शन है नाइन।
Section nine.
अच्छा जीएसटी में एग्जेम्पशन का चैप्टर कौन सा है? जीएसटी में एग्जेम्पशन का सेक्शन कौन सा है?
Section eleven.
एग्जेम्पशन का सेक्शन है सेक्शन इलेवन। अब इस चीज को समझना, अब आप मुझे तरीका बताना कि किस तरीके से हम RCM को पढ़ेंगे। पहला तरीका क्या है पढ़ने का, जो मैं अभी तक यूज करता था, ठीक है ना, छह सालों तक यूज करा, अब मैं उस तरीके को चेंज कर रहा हूं। आप बताना मैं सही कर रहा हूं या गलत कर रहा हूं, आपको कौन से तरीके से पढ़ना है। पहले मैं कहता था कि लेट सपोज करो कोई सर्विस है, लेट सपोज करो कोई सर्विस है, ये सर्विस दो ही बातें होंगी, कोई मान लो कोई सर्विस है, या तो ये टैक्सेबल होगी या ये एग्जेम्प्ट होगी। टैक्सेबल होगी तो दो बातें होंगी, या तो सेक्शन नाइन वन लगेगा, ठीक है, फॉरवर्ड चार्ज, या नाइन थ्री या नाइन फोर लगेगा रिवर्स चार्ज, राइट, ठीक है। अगर ये एग्जेम्प्ट होगी तो ना तो नाइन वन आएगा क्योंकि एग्जेम्प्ट है, ना नाइन थ्री नाइन फोर आएगा। हमें इसे ऐसे पढ़ना चाहिए, this is a one way of reading, कि पहले सर्विस चेक करें, फिर हम उसे देखें कि टैक्सेबल है या एग्जेम्प्ट है। अगर वो एग्जेम्प्ट है तो आगे बात ही ना करें, या फिर हम ये देखें कि टैक्सेबल है तो फिर देखें कि नाइन वन लगेगा या नाइन थ्री फोर, या हम इसे पढ़ने का तरीका समझे। दूसरा तरीका, यह था पहला वे, ये दूसरा वे, जब मैंने किताब लिखी है, ठीक है ना, तो तब मुझे ये दूसरा वे पता लगा। आप मुझे बताना कैसे पढ़ना है कि हमने कोई सर्विस देखी तो सर्विस देखने के बाद हमारी पहली ये चीज है कि भाई इस पे नाइन वन लगेगा या नाइन थ्री फोर लगेगा, ठीक है ना। हमने पहली चीज क्या देखी कि भाई ये सर्विस है, हमारे को ये देखना है ये चार्जिंग सेक्शन नाइन वन लगेगा, फॉरवर्ड चार्ज लगेगा या 934 लगेगा RCM लगेगा। अगर हमें पता है ये फॉरवर्ड चार्ज लगेगा तो फिर हम सेक्शन 11 को चेक करें और सेक्शन 11 में देखें कि ये एग्जेम्प्ट तो नहीं है। अगर एग्जेम्प्ट है तो कहानी क्लोज कर दे। इसी तरीके से हम अगर ये चेक कर लेते कि 9394 लगेगा, फिर हम इसके बाद चेक करें और चेक करने के बाद देखें कि सेक्शन 11 में एग्जेम्प्ट तो नहीं है। और अगर हमें लग रहा है सेक्शन 11 में एग्जेम्प्ट है, अगर हम ये देख रहे हैं कि सेक्शन 11 में एग्जेम्प्ट है तो कहानी क्लोज कर दे। तो कौन सा तरीका तुम्हें बढ़िया लग रहा है, फर्स्ट और सेकंड? कौन सा वे तुम्हें बढ़िया लग रहा है, फर्स्ट और सेकंड? कौन सा तरीका तुम्हें बढ़िया लग रहा है, फर्स्ट या सेकंड? तो मनीष झा जी ने बोला सर सेकंड, दीपक शर्मा जी ने बोला फर्स्ट, ठीक है ना, अटल सिंह हंसपाल जी ने बोला सेकंड, गीता जितेंद्र पाटिल कह रही है सेकंड, ठीक है ना। अब फर्स्ट वाले मेथड में क्या दिक्कत है और सेकंड वाले मेथड में क्या दिक्कत है मैं तुम्हें बताऊंगा। फर्स्ट वाले मेथड में क्या होता है कि लेट सपोज करो मैंने तुम्हारे को यहां पर यह बता दिया ये एग्जेम्प्ट है। अगर मैंने तुम्हारे को फर्स्ट वाले मेथड में ये बता दिया कि भाई ये वाली सर्विस एग्जेम्प्ट है, आप कहोगे सर जब एग्जेम्प्ट है तो आगे की कहानी खत्म ना, नाइन ये लगेगा ना वो, तो मैं आगे पढ़ूंगा ही नहीं। और हुआ क्या, तीन महीने बाद वो सर्विस टैक्सेबल हो गई, वो तीन महीने बाद वो सर्विस टैक्सेबल हो गई। अब आप मुझसे कह रहे हो सर मुझे दोबारा पढ़ाओ, अब आप मुझसे दोबारा कह रहे हो कि सर ये सर्विस एग्जाम से टैक्सेबल हो गई, अब मुझे दोबारा पढ़ाओ। मैंने कहा क्या पढ़ाऊं कि सर नाइन वन लगेगा या नाइन थ्री फोर। लेकिन अगर हम इस मेथड से पढ़ते हैं तो अगर मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया कि भाई नाइन वन लगेगा या नाइन थ्री फोर लगेगा, तुम पहले ही स्टेज पर क्लियर हो गए, तुम पहले ही स्टेज पर क्लियर हो गए, ठीक है ना, कि भाई RCM आएगा या फॉरवर्ड आएगा। और जब तुम इस पे क्लियर हो गए तो फिर अगर इसके बाद एग्जेम्प्ट हुआ तो तुमने उसे छोड़ दिया, और अगर एग्जेम्प्ट नहीं हुआ तो उस पर जो भी मेथड से टैक्स लगना था वो लगा दिया। ठीक है, समझ आई? दोनों में अंतर समझ आया या नहीं? दोनों में अंतर समझ आया या नहीं? तो बोलो कौन से मेथड से तुम्हें सीखना है, बोलो तुम्हें कौन से मेथड से सीखना है। ठीक है, सुनील शर्मा कह रहे हैं सर सेकंड मेथड से करा दो, दीपक शर्मा भी अब कहने लगे सेकंड मेथड से, गीता जितेंद्र पाटिल भी कहने लग गई सेकंड मेथड से। तो second method is a detailed, second method क्या है, डिटेल्ड है। हो सकता है तुम्हें थोड़ा सा कंफ्यूजन आ जाए, हो सकता है तुम्हें थोड़ा सा कंफ्यूजन आ जाए। तुम कहोगे सर अब ये सर्विस एग्जेम्प्ट है तो तुम चेक क्यों कर रहे हो? तुम ये भी मुझसे कह सकते हो कि सर अगर ये सर्विस एग्जेम्प्ट है तो हम ये चेक ही क्यों कर रहे हैं, टैक्सेबल है एग्जेम्प्ट। मैंने क्या कहा, अभी एग्जेम्प्ट है, कल को अगर फ्यूचर में कुछ टैक्सेबल हो गई तो उसके लिए चेक कर रहे हैं।
ठीक है। तो अगर तुम्हारे पास समय कम है, अगर तुम्हारे पास समय कम है तो तुम पहले मेथड से भी कर सकते हो, लेकिन अगर तुम्हारे को एक प्रोसेस के मेथड से चलना है तो पहले उसकी पहले उसकी चार्जेबिलिटी देखेंगे कि वो चार्जिंग सेक्शन से कहां से आ रहा है, फिर उसकी एग्जेम्पशन की बात करेंगे। एग्री और नोट, एग्री और नोट। यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो बोलो, यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो बोलो, किसी को यहां तक कोई डाउट हो तो बोलो। बोलो नहीं पढ़ाया। जब ये बुक लिखी गई है इसमें सेकंड मेथड से पढ़ाया गया, ये जो बुक लिखी गई है उसमें सेकंड मेथड यूज किया गया है, अदरवाइज मैंने कभी भी सेकंड मेथड से नहीं पढ़ाया। मैंने आज तक जितने भी बैचेज कराए हैं सबको फर्स्ट मेथड से कराया है, लेकिन इस बार ट्राई करते हैं सेकंड मेथड से करने का, ठीक है ना जी। तो दोनों में अंतर क्लियर हुआ आप लोगों को या नहीं? तो इस तरीके से जब तुम जीएसटी में परफेक्ट हो जाओ, अब आप परफेक्ट वाली स्टेज पे हो गए हो, पता है आप लोगों को, अब आप परफेक्ट वाली स्टेज पे आ गए हो, तो अब तुम्हारे को ना इस तरह के आर एन डी करनी चाहिए। जैसे हम लोग आर एन डी करते रहते ना, थोड़ी सी खुरापात, क्योंकि अब हमारा जीएसटी अंतिम सांसें ले रहा है, ठीक है ना। अब तुम्हें ये सोचना है कि कपिल जैन का पता नहीं कब कब जीएसटी पढ़ाना बंद कर दे। अभी आज लिंक्डइन पे एक पोस्ट आएगी आज या कल में, ठीक है ना। कितने लोगों ने किताब पढ़ी है क्विट? क्विट नामक किताब किसने पढ़ी है? क्विट, QUIT, कितने कितने लोगों ने पढ़ी है वो किताब? कितने लोगों ने पढ़ी है वो किताब? ये कह रहे हम पढ़ेंगे, हम तो जीएसटी की रिटर्न भरेंगे। बुरान जी कह रहे सर मैंने पढ़ी है। क्या है उस किताब में? ये कह रहे, ये बुरान जी कह रहे सर मैंने पढ़ी है, क्या उस, क्या है उस किताब में? बोलो। उस किताब की एक छोटी सी स्टोरी है, अगर तुम कहो तो मैं तुम्हें बताऊं। उस पे मैं एक लिंक्डइन पोस्ट आने वाली है मेरी, ठीक है ना। किताब, ये किताब में था क्विट। क्विट का मतलब अच्छा है, अच्छा वर्ड है, बुरा वर्ड है क्विट? क्विट अच्छा वर्ड है, बुरा वर्ड है? अच्छा वर्ड है, बुरा वर्ड है क्विट? ये कह रहे गुड वर्ड है। मैं बात कर रहा हूँ क्विट, क्विट मतलब छोड़ना। ये कह रहे बहुत डिपेंड्स अपॉन टाइम। ये कह रहे दो पहलू है सर इसके, ठीक है ना। तो होता क्या है इस बुक में, छोटी सी प्राइम प्राइम फेजिया बुरा लग रहा है। पहले मुझे भी बुरा लगता था जब तक मैंने किताब नहीं पढ़ी। उस किताब में एक स्टोरी पढ़ी, उसके बाद ये मुझे अच्छा लगने लगा, ठीक है। वो स्टोरी तुम्हारे को अगर तुम फ्री हो थोड़े से तो मैं तुम्हें शेयर करूं, ठीक है ना। ये मत कहना पता नहीं क्या पढ़ा रहे थे, क्या पढ़ाने लग गए। उस किताब में क्या होता है, दो आदमी होते हैं, एक अटल सिंह हंसपाल जी और एक मनीष झा, ठीक है ना। अटल सिंह हंसपाल जी और मनीष झा दोनों डिसाइड करते हैं कि भाई माउंट एवरेस्ट चढ़ना है।
माउंट एवरेस्ट की ऊपर वाली चोटी पर चढ़ना है और ये दोनों लोग तैयारी कर रहे हैं पांच साल से उस पर चढ़ने की। अपनी बॉडी को फिजिकली मेंटेन करा हुआ है, पूरा एक्सरसाइज करते हैं, जिम जाते हैं, ठीक है ना। तो ये माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने गए, ठीक है ना, नेपाल में माउंट एवरेस्ट पे गए। इन्होंने कहा जी अब हम चढ़ेंगे, और ये चढ़ने लग गए। और चढ़ते चढ़ते जो माउंट एवरेस्ट की लास्ट चोटी थी उससे दस मीटर दूर रह गए। दस मीटर दूर रह गए। दस मीटर कितना होता है? बहुत थोड़ा सा, कि जैसे मैं यहां पर खड़ा हूं और थोड़ा सा सामने, वो सामने चोटी है, वो लास्ट पड़ाव है, वहां पर ये रह गए। इनके पास वॉकी टॉकी पर इंफॉर्मेशन आती है कि भाई जहां पर तुम हो वहां से नीचे उतर जाओ, जहां पर तुम हो वहां से नीचे उतर जाओ, सिचुएशन खराब है, ठीक है ना। अब मनीष झा जो है वो कॉन्फिडेंस आदमी है, उन्होंने कहा मैंने आज तक अपनी जिंदगी में क्विट नहीं करा, मैं क्विट नहीं करूंगा, और मंजिल के इतने करीब आके कभी क्विट नहीं करूंगा। मेरा ये सपना था, मुझे माउंट एवरेस्ट चढ़ना है और दस मीटर के बाद है, मैं माउंट एवरेस्ट चढ़ूंगा, ठीक है, मैं अपने इस सपने को बेकार नहीं करना चाहता, ठीक है। तो माउंट एवरेस्ट पे इन्होंने उस डिसीजन को, ठीक है ना, आ, जो वोकी टोकी पे इंफॉर्मेशन आई थी उसे इग्नोर करा और ये आगे गए। लेकिन जो अटल सिंह हंसपाल जी थे, उन्होंने कहा मैं क्विट करता हूं, आई क्विट। उन्होंने टेम्परेरी वहां से क्विट करा और नीचे उतर गए। अब ऐसा नहीं होता कि नीचे उतर गए तो कल फिर चढ़ जाओ, ऐसा नहीं होता, ठीक है ना। पूरी बॉडी में दोबारा से सारी चीजें करनी पड़ती है। और अटल सिंह हंसपाल जी नीचे आ गए, फिर दोबारा से तैयारी करी, फिर दोबारा से फिटनेस पे गए और अगले साल फिर गए, अगले साल फिर गए। इन्होंने क्विट तो लिख दिया था उस टाइम के लिए, उन्होंने वहां पे बोल दिया आई क्विट, मौके पे मैसेज दिया आई क्विट और नीचे आ गए। अगले साल फिर गए और माउंट एवरेस्ट पे चढ़ गए। लेकिन मनीष जी का क्या हुआ, अगले दिन के न्यूज़पेपर में न्यूज आ गई कि एक व्यक्ति, ठीक है ना, माउंट एवरेस्ट पे चढ़ता है, मौसम खराब की वजह से उसे हमने चेताया था लेकिन वो नहीं माना और वो फतेह नहीं कर पाया, डेथ हो गई। किसका डिसीजन बढ़िया था? किसका डिसीजन बढ़िया था? हाँ जी, <laughs> ये कह रहे हैं, ठीक है। पहले तो तुम्हें लग रहा होगा ना, पहले तो हो सकता है किसी को लग रहा हो कि मनीष जी का डिसीजन अच्छा था। तो आपको ये भी पता होना चाहिए, आपको ये भी पता होना चाहिए कि कहीं से कब क्विट करना है, और हर बार क्विट करना गलत नहीं होता, ठीक है ना। तो अब तुम मुझे बता देना मुझे जीएसटी से कब क्विट करना है, ठीक है ना। तुम लोग मुझे बता देना कि मुझे जीएसटी से कब क्विट करना है। तो मैं सोच रहा हूँ क्विट किताब को पढ़कर कि बहुत हुआ जीएसटी, अब क्विट करें, ठीक है। चलो अब हम आगे की बात करते हैं, ठीक है। स्टोरी समझ आई या नहीं आई? ठीक है ना, स्टोरी समझ आई या नहीं आई? हाँ सर स्टोरी समझ आ गई, तो ठीक है ना। ये कह रहे पाँच साल, तुम्हें भी पता होना चाहिए कब क्विट करना। चलो तो मैं तुम्हें क्या बता रहा था, ये नया पैटर्न है, ठीक है ना, ये नया पैटर्न है जो नया पैटर्न मैंने तुम्हें सिखा दिया, ठीक है, कि इस पैटर्न से पढ़ेंगे, और जिन लोगों पे किताब आई है वो इसी पैटर्न से पढ़ेंगे। थोड़ा सा माइंड में हो सकता है तकलीफ हो कि भाई मैं ऐसे कैसे पढ़ूं, जब एग्जाम है तो मैं आगे की बात करूं ही क्यों, ठीक है। वो शॉर्ट टर्म है कि एग्जाम है तो आगे की बात नहीं करनी। क्लियर हुआ? चलो ठीक है ना। तो भाई मैंने तुम्हें ये कहानी, मुझे मतलब मन था कि मैं तुम्हें सुना दूं, इस पे मैं आज एक पोस्ट लिखने वाला हूँ, तुम पोस्ट को पढ़ के बताना। सब लोग लिंक्डइन पे कनेक्ट हो गए ना? सब लोग लिंक्डइन, इंस्टा सब पे कनेक्ट हो गए ना, है ना? उस पे पोस्ट लिखते रहो, ठीक है। थोड़ी बहुत मैं भी लिख रहा हूँ वहां पर, थोड़ा हिंदी में जीएसटी पे ज्ञान देंगे, ठीक है, और जो हमारी एडवाइस होगी वो बताते रहेंगे। तुम्हें पता है ना, मैं बनारस दो दिन के लिए सिर्फ एक गुरुजी है उनसे मिलने गया था, हालांकि स्टूडेंट से भी मिले हम, जो हमारे वो थे विश्वनाथ जी, एक मौर्य जी, तीन चार स्टूडेंट से मैं भी मैं मिला, लेकिन जो मेन हम गए थे मिलने, हमारे गुरुजी थे, दो घंटे के लिए उनसे मिलने गए थे, ठीक है ना। ठीक है, तीन दिन रह गया है, लेकिन पर्पस दो ही घंटे की मीटिंग का था, और सीखने गए थे कुछ, हम हमारे मन में कुछ सवाल थे, वो सवाल पूछने गए थे। तो मैं सिर्फ तुम्हें ये बताना चाह रहा हूँ कि सीखना एक नेवर एंडिंग है, अपनी लाइफ में सीखते रहे जितना सीख सकते हो, और जिस चीज से तुम पैसा कमा रहे हो, जिस चीज से तुम पैसा कमा रहे हो उसमें पैसे खर्च करने में मत सोचना। जिस चीज से तुम पैसा कमा रहे हो उसमें पैसे खर्च करने में मत सोचना। मैं तुम्हें ये एग्जांपल क्यों बता रहा हूँ, मेरे पास सामने दो दो कैमरे हैं, चाहे उसके तीन कैमरे हैं मेरे स्टूडियो में, चाहे कई बार ऐसा होता है तीनों में से कोई भी यूज नहीं करता मैं, इतना सेटअप है क्योंकि मुझे यहाँ से पैसा मिल रहा है, तो यहाँ पर पैसे खर्च करने के बारे में मैं नहीं सोचता, ठीक है। तो जहां से पैसा कमाओ वहां पैसा खर्च करने के बारे में मत सोचना। अब आ जाओ बुक को, ठीक है। तो अब हम बात जी
सर सर बतलाए थे कि अर्जुन बैच वाले को RCM सर Recording दे देंगे, तो मिल जाएगा सर?
हाँ, Recording लाइव, लाइव नहीं मिलेगा उन्हें।
हाँ Recording मिल जाएगा। नहीं लाइव के लिए सर समय का दिक्कत है, घर में शादी है सर।
हाँ हाँ, तो लाइव नहीं मिलेगा, Recording अर्जुन बैच वाले को दे देंगे। और ये अर्जुन बैच में जो हम कर रहे हैं सारा डिटेल में ऐसे ही कर रहे हैं। तो आज हमने इस वेबिनार के लिए जैसे पिछली बार एकलव्य बैच पे डिस्काउंट लगाया था, आज अर्जुन बैच पर हमने डिस्काउंट लगाया हुआ है।
ठीक। जी।
तो अगर कोई अभी तक अर्जुन बैच में नहीं है तो आज का डिस्काउंट लगा दो अर्जुन बैच में, ठीक है ना। अर्जुन बैच पे आज का डिस्काउंट लगा दो, आज अर्जुन बैच में कोई ले लेना। चलो अब आगे की बात करते हैं। तो सेक्शन नाइन थ्री तुम लोगों को पता ही है कि भाई सेक्शन नाइन थ्री जो हमारा मेन सेक्शन है RCM का, वो ये कहता है कि गवर्नमेंट में on the recommendation of council by notification क्या क्या चीजें स्पेसिफाई कर सकती है, गुड्स और सर्विस। क्या क्या चीजें स्पेसिफाई कर सकती है, गुड्स और सर्विस, जिसके ऊपर रिवर्स चार्ज लगेगा। और रिवर्स चार्ज कौन पे करेगा, रिसीपेंट पे करेगा, और रिसीपेंट ही लायबल होगा। अब इसकी दो नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन नंबर नोट कर लो जिनके पास बुक नहीं है, ठीक है ना। जो हमारे गुड्स की नोटिफिकेशन आई वो है नोटिफिकेशन नंबर चार ओब्लिक दो हजार सत्रह। गुड्स की नोटिफिकेशन आई, कल को आपसे कोई क्लाइंट कहता है कि भाई मेरे गुड्स पर RCM है या नहीं है, मेरे गुड्स पर RCM है या नहीं है, तो वहां पर आप नोटिफिकेशन नंबर चार पढ़ोगे रेट के अंदर जाकर, ठीक है ना। ऐसे ही अगर आपसे कोई पूछता है कि भाई मेरी सर्विसेज पर RCM है या नहीं है, तो आप यहाँ पर सर्विस की नोटिफिकेशन पढ़ोगे, नोटिफिकेशन नंबर थर्टीन, ठीक है ना। ओरिजिनल नोटिफिकेशन थर्टीन है और बाद में ये, बाद में ये टाइम टू टाइम अपडेट होती रही है, ठीक है जी। इसके अलावा ये था नाइन थ्री का RCM. नाइन थ्री के RCM में क्या खूबसूरती है कि गुड्स और सर्विस स्पेसिफाइड होंगे, ठीक है ना, गुड्स और सर्विस स्पेसिफाइड होंगे जिस पर RCM आएगा, ठीक है। अब RCM में जो आएगा वो दो तरीके से RCM आएगा। एक RCM होगा मैंडेटरी RCM, एक RCM होगा मैंडेटरी RCM. तुम जानते हो मैंडेटरी RCM के बारे में क्या होता है? मैंडेटरी RCM एक होता है ऑप्शनल RCM. दो तरीके का RCM होगा। ये कह रहे सर स्क्रीन ही नहीं दिखाई दे रही, मैं तो स्क्रीन पे कुछ दिखाई नहीं रहा तुम्हारे को, ठीक है ना, तुम तो बस मेरी आंखों में देखो, ठीक है ना, तुम्हें सब दिख जाएगा, ठीक है ना, स्क्रीन का क्या देखना, ठीक है। तो मैंने तुम्हें क्या बताया, दो नोटिफिकेशन है, RCM की एंट्री है, ठीक है ना, दो नोटिफिकेशन है, RCM की एंट्री है, और दो तरीके से RCM होता है, मैंडेटरी और ऑप्शनल। भाई किसे मैंडेटरी RCM कहते हैं, किसे ऑप्शनल RCM कहते हैं, मुझे चैट बॉक्स में लिखकर बताओ कौन सा RCM मैंडेटरी होता है। इसका चार्जर इसमें से ब्राउन बैग से, ठीक है ना, कौन सा RCM मैंडेटरी होता है, कौन सा ऑप्शनल होता है, फटाफट से बताओ मुझे।
बोलो भाई फटाफट, किसी को पता है कौन सा मैंडेटरी RCM है, कौन सा ऑप्शनल है? बोलो। हाँ, जैसे अटल सिंह हंसपाल जी ने बोला सर जीटीए ऑप्शनल RCM है, ठीक है ना। तो इस बात को समझना, मेरे पास ना कई लोगों की क्वेरी आई, मेरे को कई लोगों की क्वेरी आई। एक पहली क्वेरी क्या आई कि लेट सपोज करो, लेट सपोज करो मैं एक, ठीक है ना, मैं कपिल जैन एक सिक्योरिटी सर्विस चलाता हूँ, मैं कपिल जैन एक सिक्योरिटी सर्विस चलाता हूँ, और मैंने क्या करा, ध्यान से समझना इस चीज को, मैंने क्या करा, एक कंपनी है फिनटेक सॉल्यूशन प्राइवेट लिमिटेड, उसे मैंने सिक्योरिटी सर्विस की सर्विस दी। मैं यहां पर सप्लायर हूं और फिनटेक्स क्या है, रिसिपिएंट। तो मुझे RCM के बारे में नहीं पता कि क्या होता है RCM, क्या नहीं होता, ठीक है ना, क्या होता है RCM, क्या नहीं होता मुझे नहीं पता। मैंने क्या करा, मेरी टर्नओवर बीस लाख से ऊपर थी, मैंने जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराया, मैंने जीएसटी में रजिस्ट्रेशन कराया और क्या करा, रजिस्ट्रेशन कराने के बाद फिनटेक सॉल्यूशन को बिल दे दिया पांच लाख का और उस पर जीएसटी लगा दिया नब्बे हजार। अब यहाँ पर फिनटेक सॉल्यूशन के पास जैसे ही बिल गया, फिनटेक सॉल्यूशन के कंसल्टेंट समझदार थे, उन्होंने कहा भैया तुमने जो बिल दिया है आप इस पे नब्बे हजार रुपए चार्ज नहीं कर सकते। उसने कहा भाई मैं क्यों नहीं चार्ज कर सकता इस पे नब्बे हजार रुपए? उन्होंने कहा भाई तुम इसलिए चार्ज नहीं कर सकते क्योंकि इस वाली सर्विसेज पर RCM है, इस वाली सर्विसेज पर RCM है। तो जब इस वाली सर्विसेज पर RCM है तो लाइबिलिटी हमारी बन गई RCM में पे करने की। और फिनटेक सॉल्यूशन ने अब ये कह रहे हैं कि मैं तो नब्बे हजार रुपए RCM में पे करूंगा, लेकिन यहां पर कपिल जैन भी जिद्दी है, वो कह रहा है भाई मैं तो अपने बिल पर, मुझे नहीं पता, मैं तो जीएसटी में रजिस्टर्ड हूँ, मैं तो अपने बिल पे नब्बे हजार रुपए लगा के दूंगा, तुम इसका आईटीसी ले लेना। तो अब क्या फिनटेक्स दोनों का आईटीसी क्लेम कर सकती है या नहीं? क्या दोनों का आईटीसी क्लेम कर सकती है या नहीं? बोलो फटाफट, समझ में आई क्वेश्चन, समझ आया या नहीं? बोलो पहले, क्वेश्चन समझ आया नहीं? रविकांत गोयल जी कह रहे नहीं कर सकती, तो फिर क्या करे? कौन गलत है, कपिल जैन गलत है फिनटेक्स गलत है? कपिल जैन गलत है या फिनटेक्स गलत है? कपिल जैन गलत है या फिनटेक्स गलत है, ये बताओ। Who is wrong in this situation? कौन गलत है? जितने लोगों ने किताबें पढ़ ली होगी अच्छे से उन्हें आंसर पता होगा, जिन्होंने अभी तक किताब नहीं पढ़ी। ये वीरेंद्र हुसैन जी का आंसर कह रहे सर कपिल जैन गलत, बिल्कुल सही जवाब।
बिल्कुल सही जवाब कि यहाँ पर कपिल जैन होंगे। सर ऐसा क्यों कह रहे हो? भैया मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इस वाली सर्विसेज पे मैंडेटरी RCM है, इस वाली सर्विसेज पे मैंडेटरी RCM है। अगर इस पे मैंडेटरी RCM है तो यहाँ पर मेन रेस्पॉन्सिबिलिटी फिनटेक्स की है। लेकिन अगर सप्लायर जिद्दी है तो आप दोबारा RCM पे मत करना, आप एक ट्रांजेक्शन पे दो बार पे मत करना, कन्विंस करना कि वो तुम्हारा सप्लायर बन जाए। क्योंकि अगर इन दोनों सिचुएशन में कोई सप्लायर नहीं मानता है तो यहाँ पर हो सकता है कि फिनटेक्स को दिक्कत आ जाए और फिनटेक्स की ये वाली जो बिल लगकर आए कॉस्ट बन जाए। अगर यहाँ पर सप्लायर जिद्दी है तो फिर क्या होगा? आप बताओ कोई सॉल्यूशन। अगर सप्लायर जिद्दी है तो क्या होगा? अगर सप्लायर जिद्दी है तो क्या होगा ये बताओ। अगर सप्लायर जिद्दी है तो क्या होगा बोलो फटाफट। अगर यहाँ पर सप्लायर जिद्दी है तो वो फिनटेक्स का नुकसान कर देगा, ठीक है ना। तो सप्लायर ही चेंज कर दो, पारुल जी का बिल्कुल ठीक है। अगर सप्लायर जिद्दी है तो सप्लायर ही चेंज कर दो। तो इसे हम बोलते हैं मैंडेटरी RCM. इसे क्या बोलते हैं? Mandatory RCM. तो यहाँ पर देखो, मैं चाहता हूँ कि तुम डिस्प्यूट में ना जाओ, क्योंकि अगर आप इसे डीपली पूछोगे तो एक ट्रांजेक्शन पे दो बार टैक्स नहीं आएगा। लेकिन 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 इस बात को समझना, यहाँ पर कभी भी फिनटैक्स की लाइबिलिटी आ जाएगी, यहाँ पर कभी भी फिनटैक्स की लाइबिलिटी आ जाएगी जी आप RCM हो। हाँ, क्विट द सप्लायर, ये कह रहे हैं मुकेश जी, कह रहे हैं कि सप्लायर को ही क्विट कर दो, ठीक है चलो। अब अगर ये RCM ऑप्शनल होता, जैसा कि जीटीए के केस में, अगर RCM ऑप्शनल होता जैसा कि जीटीए के केस में है, तो उसमें अगर सप्लायर चार्ज कर देता तो फिर यहाँ पर रिसिपिएंट को जरूरत नहीं होती, क्योंकि that is a optional RCM, that is a optional RCM. ठीक है जी, क्लियर हुआ या नहीं? बोलो, इन दोनों में अंतर क्लियर हुआ या नहीं कि मैंडेटरी RCM क्या होता है और ऑप्शनल RCM क्या होता है? बोलो जी, क्लियर है या नहीं? बोलो जी, यहां तक कोई दिक्कत किसी को? यहां तक कोई दिक्कत? तो नाइन थ्री में क्लियर हुआ मैंडेटरी और ऑप्शनल RCM? बोलो जी। हाँ सर, यहां तक क्लियर हो गया। अब अगेन आ जाओ, अगेन जो नाइन फोर का RCM है, अगेन जो नाइन फोर का RCM है वो क्या कह रहा है? नाइन फोर का RCM क्या कहता है, जरा इस चीज को समझना, ठीक है ना। नाइन फोर का RCM क्या कहता है? नाइन फोर का RCM क्या है? नोटिफाइड सप्लाई पर है गुड्स और सर्विस। सर ये क्या बड़ी बात है, तो नाइन थ्री में भी था। लेकिन लेकिन नाइन फोर का RCM कब लगता है? जब सप्लाई कौन करे? अनरजिस्टर्ड। सप्लाई कौन करे? अनरजिस्टर्ड।
ठीक है ना। सप्लाई कौन करे? अनरजिस्टर्ड। कि भाई सप्लायर जो है वो अनरजिस्टर्ड है और रिसीवर कौन होना चाहिए? Notified registered person. रिसीवर कौन होना चाहिए? Notified registered person. हर कोई रजिस्टर्ड पर्सन नहीं जो नोटिफाइड है, तब RCM एप्लीकेबल हो। तो यहां पर नाइन फोर के RCM में अंतर क्या है कि specify a class of registered person who shall supply of specify goods and service, कि यहां पर गुड्स और सर्विस भी स्पेसिफाइड होंगे और रजिस्टर्ड पर्सन भी स्पेसिफाइड होंगे जिस पर RCM लगेगा। और रिसीव्ड कहां से करनी है? अनरजिस्टर्ड पर्सन से। रिसीव्ड कहां से करनी है? अनरजिस्टर्ड पर्सन से। तो ये नोटिफाइड सप्लाई भैया कहां लिखी हुई है? नोटिफिकेशन नंबर नोट कर लो, सेवन ओब्लिक दो हजार उन्नीस, सेवन ओब्लिक दो हजार उन्नीस, जहां पर प्रमोटर्स को, जो बिल्डर्स प्रमोटर्स होते हैं वहां पर उन्हें नोटिफाइड किया गया। जो बिल्डर्स प्रमोटर्स होते हैं वहां पर उन्हें नोटिफाइड किया गया, ठीक है ना। पारुल शर्मा जी कह रही है sir please clarify RCM on rent. अभी आएंगे, पहले बेसिक समझो, पहले बेसिक समझो फिर आएंगे। Security RCM on corporate entity पर एप्लीकेबल है, अदरवाइज पर तो एप्लीकेबल नहीं है शायद, प्लीज कंफर्म। बिल्कुल अभी आपको दिखाते हैं, ठीक है ना, किन किन पर एप्लीकेबल है ये आपको बताते हैं। पहले यहां तक क्लियर हुआ? नाइन थ्री और नाइन फोर के RCM में अंतर क्लियर हुआ? बोलो, नाइन थ्री और नाइन फोर के RCM में अंतर क्लियर हुआ या नहीं? बोलो। हाँ जी, नाइन थ्री और नाइन फोर के RCM में क्लियर हुआ अंतर? हाँ सर क्लियर है। अब आगे, अब आगे की जब हम बात करेंगे तो ये जो सेम सेक्शन नाइन थ्री नाइन फोर है, ऐसे ही आईजीएसटी में फाइव थ्री फाइव फोर, ऐसे ही फाइव थ्री फाइव फोर है। तो आप आईजीएसटी की भी नोटिफिकेशन नोट कर सकते हो। एक की नोटिफिकेशन नंबर है गुड्स में चार और सर्विस में है दस, सर्विस में है दस, ठीक है, सर्विस में है दस, ठीक है। ऐसे ही सेम, ठीक है, आ, जो हमारा आईजीएसटी का फाइव फोर है बिल्कुल एज इट इज है, ठीक है। तो अगर आप यहां पर देखोगे तो इस चार्ट के माध्यम से पूरा RCM क्लियर, ये जो अभी तक जितना पढ़ा है हमने वो चार्ट के माध्यम से क्लियर है, ठीक है जी। यहां इस चार्ट में किसी को कोई दिक्कत है? यहां इस चार्ट में किसी को कोई दिक्कत है तो बता दो। यहां हमने लिख दिया है कि ये जो नाइन फोर का RCM है ये अभी रियल एस्टेट सेक्टर से है, ठीक है ना। अभी एक एक एंट्री पे अलग अलग आएंगे भैया, अभी कॉर्पोरेट एंटिटी पे, RCM ऑन रेंट पे, जीटीए पर आएंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। अब यहाँ पर आगे चल के क्या है, ये नाइन थ्री और फाइव थ्री और नाइन फोर और फाइव फोर में क्या अंतर है, मतलब नाइन थ्री का RCM और नाइन फोर के RCM में क्या अंतर है। तो हमने यहाँ पर अलग अलग बता दिया तुम्हारे को, ठीक है ना।
यहाँ पर हमने अलग अलग बता दिया कि किसके अंदर क्या अंतर है, ठीक है। तो एक बार इसे आप रीड कर लेना, ठीक है ना, पूरा इसका फ्लो बता दिया, ठीक है। अब यहाँ पर कई लोगों को कई लोगों को ये डाउट रहता है, कई लोगों को ये डाउट रहता है कि भैया पी एंड एल पे किस किस चीजों पर RCM लगेगा, किस पे नहीं लगेगा। तो हमने क्या करा है, ये बैलेंस शीट के अंदर ये पी एंड एल में जितनी भी आइटम तुम डालते हो यहां से क्लियर हो जाएगा कि किस पर RCM है या नहीं है। तो ये दो बैलेंस शीट आपको दी है, इसमें से एक बार चेक कर लें, ठीक है ना। अब हम आते हैं जो दो चार क्वेश्चन आए हैं, ठीक है ना। अब ये कह रहे हैं मुकेश जी कह रहे हैं सर अनरजिस्टर्ड कैसे कमर्शियल इनवॉइस करेगा सर जी, ये कह रहे हैं सर अनरजिस्टर्ड कैसे कमर्शियल इनवॉइस करेगा। तो भाई जब तुम RCM के प्रोविजन को पढ़ोगे, अगर मेरी किसी सर्विस पे, मेरे किसी गुड्स पे, ठीक है, RCM है, तो भाई अनरजिस्टर्ड कुछ भी लिख के दे दे, चाहे इनवॉइस बना दे, चाहे जो मर्जी कर दे, तो मुझे जब अगर RCM है तो मुझे उस पर RCM देना पड़ेगा मुकेश, ठीक है। अब हम आते हैं आगे, ठीक है। ये बैलेंस शीट, ये हमने क्या करा है, एक एक आइटम पर, एक एक आइटम पर जिस पर RCM है यानी उसकी नीचे क्लैरिफिकेशन दी है, ठीक है ना। तो वो एक बार आप देख लेना, मैं अभी तुम्हें जो पढ़ाने वाला हूँ उसे पढ़ो, ठीक है ना। अब यहाँ पर आ गई हमारी पूरी लिस्ट, अब यहाँ पर हमारी पूरी लिस्ट है। अब इस लिस्ट में से, ठीक है ना, इस लिस्ट में, ठीक है ना, इस लिस्ट में से आपको ये चेक करना है कि भाई इन इन सर्विसेज पे RCM है। तो अब आप मुझे बता दो कौन सी सर्विस को पहले उठा ले, कौन सी सर्विस को पहले उठा ले, ठीक है ना, जिसमें लोगों को ज्यादा कंफ्यूजन है। अभी मेरे पास तीन क्वेरी आई है, एक तो रेंट वाली क्वेरी आई है, ठीक है ना, एक आई हुई है क्या कहते हैं कॉर्पोरेट वाली, सिक्योरिटी वाली, एक आई हुई है जीटीए वाली, ठीक है ना, एक लीगल, ये कह रहे हैं सीरियल वाइज, ठीक है, सीरियल वाइज नहीं करते, ठीक है। जॉब वर्क पे कोई RCM नहीं, अगर आप इस लिस्ट में पढ़ोगे तो यहाँ पर जॉब वर्क पे कोई RCM नहीं, ठीक है ना। हरजीत सिंह जी तुम्हारा तो क्वेश्चन क्लियर हो गया, हरजीत सिंह जी जॉब वर्क पे किसी भी एंट्री में कोई RCM नहीं है, ठीक है। इन्होंने कहा सर फ्रेट, वो जीटीए में ही आ जाएगा। एक कह रहे सिटिंग फीस, कमीशन पेड पर RCM होगा, कमीशन पेड पर RCM होगा। तुमने कमीशन पेड करा किसी को RCM होगा? उस ऐसी कोई सर्विस नहीं है कि अगर तुम कमीशन पेड करोगे, ठीक है ना, तो उस पर RCM होगा। कुछ लोगों के कमीशन पे RCM है, ठीक है ना, जैसे हम आपके नीचे पढ़ेंगे डीएसए वगैरह वाले, उन पर है, ठीक है ना, ठीक है जी। ये वुडन, वुडन का क्या कह रहे हो भाई, वुडन गुड्स के अंदर देखना पड़ेगा हमारे को कि गुड्स नोटिफाइड होंगे तो उसमें, जय कुमार कह रहे हैं सर इन्फ्लुएंसर सर्विस पे होगा क्या? यहाँ पर RCM की लिस्ट में नहीं है। तो मैं तुम्हारे को क्या करता हूँ, मैं तुम्हारे को क्या करता हूँ, जो जो इंपॉर्टेंट्स वाली है उसे एक एंट्री को आपको पढ़ा देता हूँ, उससे आपको पढ़ने का तरीका मिल जाएगा। या तो आप सब लोग खुद पढ़ लेना सारी सर्विसेज, नहीं तो कल से जो हमारा कोर्स शुरू हो रहा है उसमें एनरोल करा लेना, तुम्हारे को सारी सर्विस बता दे, ठीक है। तो एक सर्विस उठाते हैं, एक सर्विस उठाते हैं, उसे फ्लो में पढ़ते हैं कि कैसे फ्लो है। RCM on GTA to GTA registered है नॉन रजिस्टर्ड बहुत, इसमें सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है ना। स्पॉन्सरशिप सर्विस वर्सेस एक्सप्लेन कर दीजिए, ये कह रहे हैं स्पॉन्सरशिप। तो मेरा मानना क्या है, तुम सब लोगों को ना सारी सर्विसेज के बारे में पता होना चाहिए, लेकिन क्या अगले एक घंटे में सारी सर्विसेज कराना पॉसिबल है? क्या अगले एक घंटे में सारी सर्विसेज कराना पॉसिबल है? Answer is no. तो आप जो सर्विस कहेंगे मैं वो सर्विस एक उठा लेता हूँ, जिस सर्विस पे सबसे ज्यादा कमेंट्स आएंगे मैं वो सर्विस उठा लेता हूँ, ठीक है, वो मैं करा दूंगा। और बाकी ये सारी सर्विस हम अगले दस घंटों में करेंगे कल की क्लास से। तो हरजीत जी कह रहे हैं सर जीटीए करा लो, चलो इन्होंने कहा सर जीटीए करो। पारुल शर्मा कह रही है सर रेंट करा, ठीक है, चलो कोई और तो नहीं कह रहा, चलो रेंट वाली कर ले, ठीक है। एक कह रहा है जीटीए कराओ, एक कह रहा है रेंट कराओ, एक कह रहा है जीटीए कराओ, एक कह रहा है रेंट कराओ, ठीक है, ठीक है, चलो जीटीए कर लेते, ठीक है, चलो पहले जीटीए कर लेते फिर रेंट करा लेंगे। अभी आ गई कह रहे सिक्योरिटी, ठीक है, है ना, एक अनार सौ बीमार, क्या करें, ठीक है ना, ठीक है ना। चलो अब आ जाओ, मैं तुम्हें एक तरीका बता दूंगा, ठीक है ना, तुम तरीके को समझना फिर समझ जाओगे। अब यहाँ पर तरीका क्या कहता है, ठीक है ना, तरीका क्या कहता है, एंट्री नंबर एक है जीटीए की, और ये क्या कहता है, पहले इस तरीके को समझना। जब भी कभी RCM पढ़ रहे हो तो साथ में एग्जेम्पशन होना बहुत जरूरी है पढ़ना। तो हमने क्या करा है, ये कहता है भाई इस वाली सर्विसेज पर RCM है, क्या एफसीएम भी है, क्या एफसीएम भी है? Answer is yes, supplier may opt for FCM. तो ये वाली सर्विस क्या हो गई, ऑप्शनल RCM की हो गई। सर क्या इस सर्विस से रिलेटेड, क्या सर इस सर्विस से रिलेटेड कोई एग्जेम्पशन भी है? हमने कहा यस। तो उन्होंने कहा सर कौन सी एग्जेम्पशन है? हमने कहा भाई एग्जेम्पशन की नोटिफिकेशन नंबर है बारह ओब्लिक दो हजार सत्रह, और उसकी जो एंट्री, तीन एंट्री ऐसी है जो एग्जेम्पशन की बात करती। तो जब भी कभी तुम जीटीए का RCM पढ़ोगे, जब भी कभी तुम जीटीए का RCM पढ़ोगे तो RCM के साथ साथ ये तीन एंट्री एग्जेम्पशन की पढ़नी। इसी तरीके से अगर कोई रेंट के ऊपर RCM पढ़ना चाहता है तो उसे एग्जेम्पशन की एंट्री नंबर बारह पढ़ना।
ठीक है ना जी। अगर कोई लीगल सर्विस पढ़ना चाहता है, ठीक है ना, तो उससे RCM की एंट्री नंबर 45 भी पढ़नी पड़ेगी। अगर कोई स्पॉन्सरशिप सर्विस पढ़ना चाहता है तो उसे एग्जेम्पशन की एंट्री नंबर 53 भी पढ़नी पड़ेगी। अगर कोई रियल एस्टेट पढ़ना चाहता है तो उसे हमने क्या करा है, जो जो सर्विसेज हैं जिस पर RCM है तो उसके सामने उसकी एग्जेम्पशन की एंट्री भी लिख दी कि साथ में भाई एग्जेम्पशन की एंट्री भी पढ़ लो, ठीक है। चलो इसी तरीके से जैसे मैंने तुम्हें बताया था कि भाई इंपोर्ट ऑफ सर्विस पर भी RCM है, तो एक एंट्री इंपोर्ट ऑफ सर्विस पे है, ठीक है। आ जाओ, अब हम यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन सर्विस की बात करते हैं कि भाई इसे कैसे पढ़ना है। तो पहले हम ये चेक करेंगे किस पर RCM है किस पर नहीं है, फिर चेक करेंगे क्या एग्जेम्प्ट है क्या नहीं। तो जब भी हम जीटीए की सर्विस के बात करेंगे तो ये क्या कहता है, service of transportation of goods. हम किसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स, ठीक है ना, बाय जीटीए, बाय जीटीए। कि अगर भाई, अगर भाई किसी ने जीटीए की सर्विसेज दी, ठीक है ना, कैसे दी, ठीक है ना, गुड्स ट्रांसपोर्टेशन दे रहा है, बाय रोड दे रहा है, क्या दे रहा है, बाय रोड दे रहा है, ठीक है ना, बाय ट्रेन दे रहा है, हमारा जीटीए सारा कवर होगा। तो गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी, तो यहाँ पर क्या है, सप्लायर ऑफ सर्विस कौन होना चाहिए, जीटीए, ठीक है ना। तो इसमें लिखा हुआ है कि supplier of service by GTA in respect of transportation of goods by road. यहां पर किसकी बात हो रही है कि अगर आप भाई देखो ट्रांसपोर्ट ऑफ गुड्स तो बाय रोड बाय ट्रेन कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर बात किसकी करेंगे, हम यहाँ पर बात करेंगे transportation of goods by road. कि अगर आप बाय रोड दे रहे हो, किसे दे रहे हो, किसी फैक्ट्री को, किसी सोसाइटी को, किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को, any person registered under CGST act, किसी बॉडी कॉर्पोरेट को, किसी पार्टनरशिप फर्म को, और किसी कैजुअल टैक्सेबल पर्सन। ये कह रहा है अगर तुमने सर्विसेज दी इनमें से किसी भी, ये जो सात लोग हैं अगर तुमने दी तो RCM आ जाएगा। तो क्या कह रहे हैं, तो RCM आ जाएगा। मैंने कहा कि अगर किसे नहीं दी, साथ में इन्होंने प्रोविजो इंसर्ट करा है, साथ में इन्होंने प्रोविजो में क्या डाला है कि अगर तुमने कोई सर्विस दी और वो रजिस्टर्ड पर्सन है, लेकिन वो कौन है, department of government, local authority, government agency, और उन्होंने और उन्होंने रजिस्ट्रेशन ले रखा है किसके लिए, सिर्फ और सिर्फ टीडीएस डिडक्ट करने के लिए, तब RCM की एंट्री नहीं आई, तब RCM की एंट्री नहीं आई, ठीक है ना जी, क्लियर है। अब इसके अलावा और क्या बोला इन्होंने, इसके अलावा बोला है कि भाई इस एंट्री में अगर कोई व्यक्ति फॉरवर्ड चार्ज में चला जाता है, कोई सप्लायर फॉरवर्ड चार्ज में चला जाता है और वो डिक्लेरेशन दे देता है, कि भाई मैं फॉरवर्ड चार्ज में जाऊंगा, अपने इनवॉइस पे लिख देता है, तो तब भी RCM नहीं आएगा। ठीक है, तो RCM कब कब आएगा? अगर कोई जीटीए इन सात लोगों को सर्विस देगा और इन सात में से कोई ऐसा व्यक्ति नहीं होगा जो कि गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो जो टीडीएस काटने के लिए सेक्शन 51 में रजिस्टर्ड हुआ है, या ऐसा कोई अगर जीटीए ने खुद ही कह दिया भाई मैं फॉरवर्ड चार्ज में जाऊंगा, तब ये RCM की एंट्री नहीं आई। तो क्लियर हुआ या नहीं? क्लियर हुआ या नहीं कि भाई RCM कब आएगा जीटीए के केस में, RCM कब आएगा जीटीए के केस में, ये चीज क्लियर हुई या नहीं? बोलो फटाफट से, बोलो फटाफट से, क्लियर हुई या नहीं हुई?
सर इसमें जो गवर्नमेंट के केस में बताया जा रहा है RCM एप्लीकेबल नहीं है, तो क्या वो जीटीए वाले फॉरवर्ड में करेंगे या छूट जाएगा, छोड़ ही देंगे उनको, RCM में नहीं होगा तो?
हाँ, अभी आते हैं उसमें मुद्दे पे, लेकिन RCM नहीं है, ठीक है ना। अब ये देखेंगे वो आगे एग्जेम्प्ट किया जाएगा या नहीं,
ओके।
ठीक है, ठीक है भैया, किस नाम से बनाया है कूपन आज का? RCM, RCM वेब के नाम से कूपन बनाया है। अगर कोई अर्जुन कोर्स लेना चाह रहा है तो उस पर डिस्काउंट, ठीक है। और जो रेगुलर कोर्स है, ठीक है ना, आ, मतलब जो जीटीए का कोर्स है चार दिनों का, पांच दिनों का, उस पर नॉर्मल प्राइस है अभी, तो उसमें ले लो रजिस्ट्रेशन, ठीक है। अब ये कह रहे हैं सर जीटीए के पास जीएसटी नंबर हो तो क्या करें? भाई जीटीए के पास जीएसटी नंबर हो या ना, उससे हमें क्या मतलब है? भाई यहां पर अगर जीटीए है, अगर इन सात लोगों को सर्विस दे रहा है, अगर इन सात लोगों को सर्विस दे रहा है तो उस पर RCM है। अगर जीटीए कहता है मैं खुद फॉरवर्ड चार्ज में जाऊंगा और वो डिक्लेरेशन एनेक्सचर थ्री भर देता है, अभी आई थी ना एनेक्सचर थ्री भरने की तारीख कि भाई आप हमें बता दो, तो अगर वो भर देता है कि मैं फॉरवर्ड चार्ज में जाऊंगा तो फिर उस पर RCM नहीं है, ठीक है। अब यहां पर कई लोगों का मुद्दा ये है, सर ये जीटीए कौन होता है, सर ये जीटीए कौन होता है? तो अगर मैं तुम्हें जीटीए के बारे में बताऊं, भाई जीटीए वो होता है जो कंसाइनमेंट नोट इशू करता है। अगर आपका कोई व्यक्ति माल आ रहा है छोटे हाथी में, या लोकल ट्रांसपोर्ट से आ रहा है, वो कोई बिल्टी इशू नहीं कर रहा, तो जब कोई बिल्टी इशू नहीं करेगा तो हम उसे जीटीए नहीं मानेंगे, हम उसे जीटीए नहीं मानेंगे, ठीक है ना। तो ये बात आपको समझनी है। कई लोग क्या करते हैं, कई लोग ये करते हैं कि भाई बिल्टी आ गई है और उन्होंने बिल्टी फाड़ दी और कह रहे हैं सर हम तो जीटीए नहीं मानते, हमने तो लोकल से मंगाया। लेकिन अगर गवर्नमेंट ने प्रूव कर दिया कि भाई ये माल जो आया है वो जीटीए के थ्रू आया है, तो देन आपको RCM पे करना पड़ेगा, देन आपको ये RCM पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो जीटीए का मतलब क्या है, जो कंसाइनमेंट नोट इशू कर रहा है, ठीक है ना। तो यहां पर हमने समराइज करा है, ठीक है ना, कि अगर विद कंसाइनमेंट नोट है, अगर विद कंसाइनमेंट नोट है तो transporter will be GTA, service is taxable and subject to RCM, कि सर्विस टैक्सेबल है और RCM है। लेकिन अगर कंसाइनमेंट नोट ही नहीं दे रहा, ठीक है ना, transporter will not be called GTA, transporter GTA नहीं माना जाएगा और सर्विस एग्जेम्प्ट है, और सर्विस एग्जेम्प्ट है, ठीक है ना, सर्विस क्या है, एग्जेम्प्ट है। तो यहां पर कई लोगों के पास ये दिक्कत आई कि उन्होंने अपने पी एंड एल में, ठीक है ना, खर्चा डाला हुआ है फ्रेट का। अभी मैं बनारस में था तो डिस्कशन करा किसी ने मेरे से कि सर हमने ना फ्रेट का खर्चा डाला हुआ है और ऑफिसर इस बात को पकड़ कर बैठा हुआ है कि भाई जब ये फ्रेट का खर्चा है, जब ये फ्रेट का खर्चा है तो फ्रेट के खर्चे पे RCM चाहिए। लेकिन लो क्या कहता है, लो अलग कहता है। लो कहता है भाई फ्रेट का खर्चा अगर ये जीटीए के द्वारा है तभी RCM है, ठीक है ना, और अगर ये विदाउट कंसाइनमेंट नोट है तो ये एग्जेम्प्ट है, ठीक है ना। हाँ, अगर गुड्स रेडे से ट्रांसफर कराया वो जीटीए है ही नहीं, ठीक है ना। बिल्टी ना होने पर भी RCM पेड कर दिया हो तब, अब ये कहते हैं कई बार, अब ये कई बार ये कहते हैं सर मैं तो ना सेफर साइड हूं, मैं तो सेफर साइड हूं, मेरे को तो क्या होता है ना, मेरे को तो क्या होता है ना, मैं सारी सर्विसेज पर RCM पे कर देता हूं और उसका आईटीसी ले लेता, सारी सर्विसेज पर RCM पे कर देता हूं और आईटीसी ले लेता हूं, मैं झंझट में पड़ता ही नहीं। अब यहां पर इस बात की समस्या है, ठीक है ना, तुम बहुत शरीफ हो तो भी दिक्कत है, तुम बहुत शरीफ हो तो भी दिक्कत है। सर ऐसा क्यों? क्योंकि जो शरीफ आदमी होते हैं फिर उसे हर कोई बेवकूफ बना जाता है, ठीक है ना, ठीक है ना, शरीफ आदमी को हर कोई बेवकूफ बना देता। तुमने तो अपने भले के लिए करा, तुमने अपने भले के लिए करा कि भाई साहब मैं तो RCM जमा कर दूंगा, आईटीसी ले लूंगा, तो गवर्नमेंट तुम्हें नोटिस देगी, कहेगी तुम पर RCM था या नहीं था हमें नहीं पता, ये तुमने आईटीसी गलत लिया, इस वाली सर्विसेज पर तुमने आईटीसी गलत लिया, टैक्स वाले को मना नहीं करेगी। तो यहां पर क्या होगा, लिटिगेशन में तुम्हें जाना पड़ेगा और लिटिगेशन में तुम्हें बोलना पड़ेगा अगर इस सर्विस पर RCM नहीं है तो मैं आईटीसी रिवर्स करने के लिए तैयार हूं, लेकिन मेरी टैक्स लाइबिलिटी भी रिफंड करा दो। तो अगर आप इस डिस्प्यूट से बचना चाहते हैं तो पहले खुद ही चेक कर ले कि भैया RCM है या नहीं, पहले खुद ही चेक कर ले RCM है या नहीं है, और अगर नहीं है तो उस पर RCM में टैक्स जमा ना कराए, ठीक है ना, क्योंकि कल को अगर तुम्हारे आईटीसी पे क्वेश्चन आ गया तो दिक्कत हो जाएगी। क्लियर है? चलो यहां तक क्लियर है। चलो आगे की कहानी करते हैं। आगे की कहानी क्या है, ठीक है, तो मैंने तुम्हें बता दिया कि RCM कब एप्लीकेबल है, ठीक है जी। हाँ सर, ये क्या एफसीएम की फैसिलिटी है इस वाली एंट्री में? आंसर इज यस, ठीक है ना। आप एक एनेक्सचर फाइव भर दो, ठीक है, एनेक्सचर फाइव भर दो, और एनेक्सचर फाइव भरने के बाद कब तक भरना होता है? इकतीस मार्च तक। तो तब आप एफसीएम में जा सकते हो, तब आप किसमें जा सकते हो? एफसीएम में जा सकते हो, ठीक है ना। ये हैंड्स होना चाहिए, ठीक है ना, ये हैंड्स होना चाहिए। जिन लोगों के पास बुक गई है वो थोड़ा सा इसे क्लियर कर ले, ठीक है ना। पेज नंबर सोलह पे, पेज नंबर सोलह पे, ठीक है। समझो मैं रेगुलर टैक्स पेयर हूँ और मेरे दो ट्रक हैं और मुझे भाड़ा मिलता है, मैं ट्रांसपोर्टर नहीं हूँ, तो एफसीएम में भरूं या आगे वाला RCM में? अभी आगे आते हैं तुम्हारी बात, ठीक है जी। तो ये वाली चीज RCM की क्लियर हो गई। एनेक्सचर फाइव मैंने तुम्हें बता दिया, डिक्लेरेशन फॉर्म मैंने तुम्हें बता दिया, ठीक है ना। ये सीबीआईसी ने भी क्लैरिफिकेशन दी, ठीक है ना। अगर वो कंसाइनमेंट नोट से कवर होगा तभी वो जीटीए होगा। अब इसके बाद इसे इंपॉर्टेंट कर लो भाई, कंपोजिट सप्लाई, कंपोजिट सप्लाई को इंपॉर्टेंट कर लो। कई बार क्या होता है, जो जीटीए होता है वो कई तरह की सर्विस दे रहा है, कई तरह की सर्विस क्या दे रहा है, वो लोडिंग अनलोडिंग भी दे रहा है, वो पैकिंग अनपैकिंग भी दे रहा है, ठीक है ना, टेम्परेरी वेयर हाउस में रखने की भी सर्विस दे रहा है। तो अगर वो सारी सर्विसेज साथ में दे रहा है तो सबको हम कंपोजिट सप्लाई मानेंगे और सारे उसी पर जीटीए के जो प्रोविजन होंगे वो लगाएंगे। तो यहाँ पर इस चीज को समझना, हमने एक एग्जाम्पल से क्लियर करा है कि गुप्ता ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन सर्विस दे रहा है बाय रोड। कैसे दे रहा है? बाय रोड, ठीक है ना। तो बाय रोड ट्रांसपोर्टेशन सर्विस दे रहा है, ठीक है ना, साठ हजार रुपए की, लेकिन वो पंद्रह हजार रुपए लोडिंग एंड अनलोडिंग चार्जेस भी कर रहा है। तो RCM कितने अमाउंट पर आएगा? तो RCM आएगा दोनों अमाउंट पर, साठ और पंद्रह, ठीक है ना। अब आगे की बात करते हैं, ठीक है जी। अब ये कहता है कि भाई ये तुमने RCM समझ लिया, अब हमें समझ में आ गया RCM कि कब RCM है कब एफसीएम है, ये दोनों हमारे को सेक्शन नाइन से क्लियर हो। अब ये कहता है भाई पहले ये तो चेक कर लो, अब ये तो चेक कर लो कि वो गुड्स और सर्विस जो आप सर्विस दे रहे हो आर जीटीए की, कहीं वो एग्जेम्प्ट तो नहीं है। तो इन्होंने क्या बोला, जीटीए की सर्विस एग्जेम्प्ट कब? एंट्री नंबर ट्वेंटी वन ए बी, ट्वेंटी वन ए और ट्वेंटी। तो कब कब एग्जेम्प्ट है जरा इसे भी समझ लो। तो हम तीनों एंट्रियों को तुम्हें बारी बारी से समझा रहे हैं कि भाई तीनों एंट्रियों को बारी बारी से समझा रहे हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति जीटीए की सर्विस दे रहा है और जीटीए की सर्विस में एग्रीकल्चर प्रोड्यूस लेके जा रहा है, एग्जेम्प्ट प्रोड्यूस वर्ड यूज नहीं करा गया, यहां पर क्या वर्ड यूज किया गया है? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस।
कि अगर कोई व्यक्ति एग्रीकल्चर प्रोड्यूस लेके जा रहा है, हो सकता है, हो सकता है एक जीटीए है, वो हमारी किताबें लेकर जा रहा है, वो हमारी किताबें लेकर जा रहा है, तो ये हमारी किताबें तो एग्जेम्प्ट है। अब हमारी किताबें तो एग्जेम्प्ट है, हमारी किताबें तो एग्जेम्प्ट है, और वो जीटीए जो है, मैंने किताबें मंगाई तो इस पर RCM आएगा नहीं आएगा? आंसर इज यस, आएगा। लेकिन यहाँ पर किस चीज को एग्जेम्प्ट किया गया है? एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को। किसे किया गया? एग्रीकल्चर। तो यहाँ पर बहुत लोग एग्रीकल्चर और एग्जेम्प्ट गुड्स में कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे दीपक शर्मा हो रहे, ठीक है ना। क्या सर्विस जीटीए की एग्जेम्प्ट होगी वो यहाँ पर लिखी है। तो एंट्री नंबर 21 क्लियर हो गया कि अगर तुम ये सारी चीजें लेकर जाओगे, ठीक है ना। अब जैसे इसमें मिल्क है, साल्ट है, फूड ग्रेन है, अगर राइस है, अगर ये चीजें लेकर जाता है GTA, that is exempt, that is exempt. लेकिन अगर एग्जेम्प्ट गुड्स लेकर जाता है और वो इसमें कवर नहीं है, अगर कोई जीटीए एग्जेम्प्ट गुड्स लेकर जाता है इस पे कवर नहीं है, ठीक है ना, तो दिक्कत, ठीक है जी। तो सबकी डेफिनेशन मैंने बता दी। इसके अलावा अगर जीटीए, अगर जीटीए सर्विस दे रहा है, ठीक है ना, किसे? अनरजिस्टर्ड पर्सन को। किसे दे रहा है? अनरजिस्टर्ड पर्सन को। तो अनरजिस्टर्ड पर्सन मतलब अल्टीमेट कंज्यूमर को दे रहा है। तुमने अपना घर शिफ्ट कराया, ठीक है ना, तुमने अपना घर शिफ्ट कराया, या ऐसे व्यक्ति को दिया जिसकी टर्नओवर अप टू 20 लाख है, ठीक है ना, अप टू 20 लाख है, तो वहां पर और वो इनमें से कोई नहीं है, तो तब ये सर्विस टैक्सेबल, अदरवाइज एग्जेम्प्ट है, ठीक है। तो यहां पर मैंने तुम्हारे लिए एक चार्ट बना दिया सिंपल, कि यहां पर अगर तुम्हारे ऊपर RCM एंट्री एप्लीकेबल है, ठीक है ना, GTA is liable to pay GST, ठीक है ना। लेकिन यहां से अगर उसे सेक्शन 11 ने एग्जेम्प्ट कर दिया तो तुम्हें नहीं देना, आप इसे ऐसे टैली कर सकते हो, ठीक है, यहां तक क्लियर है। चलो ऐसे ही 21 बी है, 21 बी में क्या बोला था उसने, ठीक है ना, 21 बी में भी कुछ लोगों को इन्होंने एग्जेम्प्ट करा हुआ है, ठीक है। इसमें मैं ज्यादा डिस्कशन में नहीं जा रहा, तुम्हारे ज्यादा लेवल का नहीं है, डिटेल उसमें जाएंगे। अब जैसे कई लोगों का क्वेश्चन है, इसके साथ एक एंट्री नंबर 22 पढ़ लो कि अगर आपने अपने ट्रकों को किराए पर दे दिया किसी को, अगर आपने अपने ट्रकों को किस पे दे दिया, किराए पर, ठीक है ना। किसे दे दिया? जीटीए को। किसे दे दिया? जीटीए को। तुम्हारे पास दो ट्रक थे, आपने उसे किराए पर दे दिया, ठीक है ना, किस चीज के लिए कि भाई जाओ गुड्स की ट्रांसपोर्टेशन कर लो। तो गवर्नमेंट ने इस एंट्री को एग्जेम्प्ट कर रखा, इस एंट्री को क्या कर रखा है? एग्जेम्प्ट कर, ठीक है जी। ये पूरा एक चार्ट है, उसे देख लेना। ये इसके बाद बहुत सारे क्वेश्चन, इसे पढ़ लेना। बोलो जीटीए सर्विस में कोई क्वेश्चन? जीटीए सर्विस को लेकर कोई क्वेश्चन? हाँ जी जी
कपिल सर, ये अ, मान लो सर ये हाउस होल्ड गुड का शिफ्टिंग करवाते हैं और पार्टी रजिस्टर्ड है, मान लो अग्रवाल पैकर्स से वो रजिस्टर्ड है, तो क्या वो अपने को RCM के अंडर भी बिल दे सकता है?
हाँ नहीं नहीं, आप इस चीज को समझना मेरी बात को। आपका क्वेश्चन क्या है? मैं कपिल जैन हूँ,
या
मैं जीएसटी में रजिस्टर्ड बोल दो, लेकिन मैंने अपना घर शिफ्ट करवाया।
हम्म हम्म,
घर शिफ्ट कराने के लिए मैंने जीटीए की सर्विस ली,
या
ठीक है ना।
हम्म
अब यहाँ पर क्वेश्चन ये है, मैं वैसे तो रजिस्टर्ड हूँ, लेकिन जो ये घर शिफ्ट कराने की सर्विस है ये तो मेरी पर्सनल कैपेसिटी में,
हम्म
तो जब ये मेरी पर्सनल कैपेसिटी में मैं घर शिफ्ट करा रहा हूँ, तो यहाँ पर जो मेरी एग्जेम्पशन है, ठीक है ना, जो मेरी एग्जेम्पशन है मैं इसका बेनिफिट ले सकता हूँ कि ये मेरे हाउस होल्ड वाले हैं, ठीक है ना।
हम्म
मैं अपने ये लिखा है ना,
हम्म
हाउस होल्ड एंटिटी अवेलिंग सर्विस, ये एग्जेम्प्ट में ले सकता हूँ। और अगर तुम्हारे को नहीं ऐसा करना, तुम बोलते हो तो भाई तुम मत दिखाओ कि घर शिफ्ट है तुम्हारा, तुम सिंपली अपनी, तुम रजिस्टर्ड हो, तुम अपना उसमें ले लो बिल, RCM में टैक्स पे कर दो, काम खत्म, बिजनेस ही दिखा दो, ठीक है।
बट सेकंड पार्टी का कहना है कि मैं रजिस्टर्ड हूँ तो मैं ट्वेल्व परसेंट पे ही बिल करूंगा, मैं आपको RCM में नहीं कर सकता।
अब यहाँ पर ये क्या कह रहा है, अब यहाँ पर इस चीज को समझो, ठीक है ना। अब यहाँ पर जीटीए, जीटीए क्या कह रहा है भाई, मैंने तो फॉरवर्ड चार्ज सिलेक्ट कर लिया।
हम्म,
जब फॉरवर्ड चार्ज मैंने सिलेक्ट कर लिया, मैं बारह परसेंट पे टैक्स दे रहा हूँ मान लो,
या
ठीक है ना। अब यहाँ पर रिसिपिएंट कह रहा है भाई RCM में टैक्स दे, वो कह रहा है भाई मैं RCM में क्यों दूं, क्योंकि यहाँ पर ये जीटीए की चॉइस है कि वो फॉरवर्ड चार्ज में जाना चाह रहा है। तो जब जीटीए फॉरवर्ड चार्ज में चला गया तो उस पर RCM आएगा ही नहीं, क्योंकि हम अभी ऊपर पढ़कर आए हैं,
करेक्ट।
ठीक है।
आशु जी का क्वेश्चन है,
सर एक बार रेट का और क्लियर कर दो जी, फॉरवर्ड चार्ज और रिवर्स चार्ज में। जी ठीक है।
करते। इन्होंने बोला सर एडवांस फ्रेट बिल में चार्ज है, रिमेनिंग फ्रेट मैं पे कर रहा हूँ, RCM फुल अमाउंट पर होगा या बैलेंस अमाउंट पे? समझा नहीं एडवांस फ्रेट कैसे होता है बिल में चार्ज, मुझे तो पता नहीं एडवांस फ्रेट क्या है। इन्होंने या तो ये कह रहे हैं कि भाई मैंने था पांच हजार, मेरा दस हजार है, तो दस हजार पे, पे कर दूं क्या? दस हजार पे ही कर दूं, क्या दिक्कत है, सर्विस वाला है। When trucker given on hire to any person, hire charges exempt for GST, who will issue bill and what will be the treatment for truck owner and lessee? भाई जब कोई सर्विस एग्जेम्प्टी हो गई, अब कोई सर्विस अगर एग्जेम्प्टी हो गई, भाई मैं ट्रक ओनर था, मैं ट्रक ओनर था, मैंने अपने ट्रक दे दिए किराए पर कि भाई मेरे ट्रक किराए पर ले जाओ, किसे दे दिए? जीटीए को। जीटीए ने कंपनी को सर्विस दी, तो भाई बिल्टी कौन इशू करेगा? ये जीटीए इशू करेगा ना सुधीर जी, बिल्टी कौन इशू करेगा? ये जीटीए इशू करेगा, ठीक है ना। RCM कौन पे करेगी? कंपनी करेगी। फिर ये वाली सर्विस एग्जेम्प्ट हो जाएगी, ठीक है। चलो अब इनका क्वेश्चन है सर रेट बता दो मुझे, कितने रेट है, ठीक है ना, बोलो कितने रेट है, पहले कितने थे अब कितने, पहले कितने रेट थे अब कितने, आ जाओ। जीटीए के अंदर जो एफसीएम लेगा वो दो रेट से ले सकता है, बारह परसेंट और पांच परसेंट। बारह परसेंट लेगा तो उसे सारी चीजों का आईटीसी मिल जाएगा, पांच परसेंट लेगा तो उसे किसी भी चीज का आईटीसी नहीं मिलेगा। और अगर वो RCM लगा रहा है, ठीक है ना, तो वो पांच परसेंट RCM लगाएगा, काम खत्म। फ्रेट का कुछ पार्ट पार्टी पे कर रही है और कुछ पार्ट सप्लायर, RCM किस अमाउंट पे पे होगा? भैया जो जितना अमाउंट पे करेगा उस पे अमाउंट पे RCM होगा, जो जितना अमाउंट पे करेगा आशु जी उस अमाउंट पर RCM होगा, ठीक है। तो इस तरीके से हमने एक कंप्लीट RCM की एंट्री को कवर करा, साथ में एग्जेम्पशन को कवर करा। अब इसमें और बताओ, कोई एंट्री ही कवर कराना चाहते हो कोई दूसरी, या कुछ और कराना है?
सर
हाँ जी,
ये ट्वेल्व परसेंट पे अगर जाते हैं फॉरवर्ड चार्ज में और हमारी एग्जेम्प्ट सर्विसेज भी है तो हमें उसमें आईटीसी रिवर्सल भी करना होगा।
हाँ। अब इन्होंने क्या बोला, तुम जीटीए हो, तुम जीटीए हो,
हाँ जी।
ये जीटीए है, ये कह रहे हैं सर हम ट्वेल्व परसेंट पे जा रहे हैं एफसीएम में, हम ट्वेल्व परसेंट में जाएंगे एफसीएम में, और हमारी कुछ सर्विस एग्जेम्प्ट भी है।
तो भाई जो तुम इनपुट लोगे तो क्या तुम पर सेक्शन सत्रह एक दो लगेगा? आंसर इज यस, क्यों नहीं लगेगा? तो जो भी तुम एग्जेम्प्ट वाली दोगे उस रेशियो में तुम्हें रिवर्स करना पड़ेगा। रूल 42 43 सेक्शन सत्रह एक दो, ठीक है।
Okay sir, thank you.
हाँ जी, और किसी का कोई क्वेश्चन?
सर जीटीए जीएसटी के अंदर जो टर्नओवर का लिमिट है ट्वेंटी लाख से twenty five lakh depend upon the area, अगर वो उससे एक्सीड कर जाता है तो क्या जीटीए के अंडर भी उसको रजिस्ट्रेशन लेना जरूरी है या वो एग्जेम्प्टेड है उनके लिए?
जीटीए के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना मतलब समझा नहीं।
मतलब जीएसटी में जैसे रजिस्ट्रेशन लेना होता है अगर उनका टर्नओवर ट्वेंटी लाख से ऊपर चला जाता है, लेकिन वो मान लो सर जीटीए का सप्लायर है तो नॉर्मल केस में आज के डेट में वो लोग रजिस्ट्रेशन नहीं लेते हैं,
हाँ हाँ, तो क्यों लेना है उसे, क्यों लेना है?
तो क्या उसको भी लेना? हाँ।
अगर भाई मैं जीटीए हूँ, चाहे मेरी एक करोड़ की टर्नओवर है चाहे दो करोड़ की टर्नओवर है, तो सेक्शन ट्वेंटी थ्री तो मुझे मना करता है कि भाई तुम्हारी अगर हंड्रेड परसेंट सर्विस पर RCM लग रहा है तो रजिस्ट्रेशन लेके क्या करोगे। अभी इसमें आगे रजिस्ट्रेशन चैप्टर है, उसमें हमने बताया है। ठीक है जी।
सर कोई जीटीए रेंट पे अगर वो लेता है, ट्रक लेता है, तो वो सर्विस क्या क्या रहेगी, एग्जेम्प्टेड?
हाँ, नहीं तुम अभी क्लास में नहीं थे क्या जब एंट्री नंबर ट्वेंटी टू बता रहा था?
सर क्लास में
ये जब मैं तुम्हें पढ़ा रहा था एंट्री नंबर ट्वेंटी, हाँ
सर वो तो हमने दिया था, बताया था आपने कि हमने ट्रक रेंट पे दिए हैं।
हाँ, तो वही तो बता रहा हूँ मैं।
सर लेने लिए हमने किसी जीटीए से लिए हैं।
ये कह रहे हैं मैंने किसी जीटीए से लिए हैं ट्रक रेंट में।
हाँ रेंट पे लिए हैं।
हाँ
तो उस पे हमें वो जो हम उसको बिल बना के देंगे, वो हमें बिल बना के देगा तो एग्जेम्प्टेड होगा वो उसका।
हाँ, नहीं यहाँ पर इस पहले इस सर्विस को समझ लो ना, एंट्री नंबर बाईस को प- समझ लो। अब ये कह रहे हैं सर मैंने जीटीए की सर्विस नहीं ली। ये क्या कह रहे हैं, मैंने जीटीए की सर्विस नहीं ली, मैंने तो ट्रक किराए पर ले ली उससे कि भाई तू जीटीए अपने ट्रक किराए पर दे दे।
हाँ जी।
तो वो जीटीए थोड़ी हो गया फिर, वो जीटीए सर्विस थोड़ी हो गई, वो तो नॉर्मल किसी व्यक्ति ने अपने ट्रक किराए पर दे दिए और तुम जीटीए नहीं हो, तो भाई वो तो नॉर्मल सर्विस हो गई, अट्ठारह परसेंट टैक्स आएगा।
ठीक है।
ठीक है ना, क्लियर हो गया सर?
ठीक।
नॉर्मल नॉर्मल ट्रक वाला सर जीटीए को अपना ट्रक रेंट पे देता है तो उस केस में भी अट्ठारह परसेंट लगेगा।
ये नहीं वो तो एग्जेम्प्ट हो गया।
वो एग्जाम्प्ट होगा। टैक्- वो रजिस्टर्ड है, दोनों टैक्स रजिस्टर्ड है तब भी।
एंट्री नंबर बाईस में क्या बोला? अरे भाई तो एंट्री नंबर बाईस में क्या बोला?
हम्म हम्म।
पहले कोई रजिस्टर्ड अनरजिस्टर्ड से एग्जेम्पशन चलती है क्या?
नहीं नहीं।
एग्जेम्पशन कैसे चलती है? कोई चीज सर्विस एग्जेम्प्ट है तो एग्जेम्प्ट है, बात खत्म।
हम्म हम्म।
समझ आई मेरी बात? तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि भाई अगर आपने हायर की सर्विस दी तो वो एग्जेम्प्ट है। Sir C S P D C L में डीएल किराए पर लग लगी है, उसमें कितना परसेंट लगे पता नहीं मुझे, क्या कह रहे हो तुम?
ठीक है ना, कि किस पे क्या किराए पे लगी, ठीक है ना। तो पर हाँ जी,
हेलो सर, एनिमल प्रोडक्ट्स है एक्चुअली और एग्जेम्प्ट है वो, और उन पे मतलब हम सप्लाई ले रहे हैं और राजस्थान से बाहर से मतलब माल आ रहा है, तो वो जीटीए मतलब उसमें RCM थोड़ी एप्लीकेबल है।
नहीं कहाँ एप्लीकेबल नहीं है, क्यों नहीं है?
भाई एनिमल प्रोडक्ट है और एग्जेम्प्ट है वो आइटम।
नहीं तो कहाँ कौन सी एंट्री से बता रहे हो कि नहीं है उस पे RCM?
ना जीटीए ले रहा है उस पे, ना बिल्टी पे कुछ लिख के दे रहा है ऐसा कुछ।
नहीं वो नहीं वो उस पे नहीं लिख के दे रहा, तो क्यों- कौन कह रहा है कि उस पे RCM एप्लीकेबल नहीं है, बताओ।
जो जिनसे प्रोडक्ट परचेज कर रहे हैं वो भी नहीं मना कर रहे हैं, वो नहीं लेना।
अरे तुम्हें मोदी जी ने आके कह दिया,
हम्म।
तुम्हें प्रधानमंत्री मोदी जी ने आके कह दिया इस पे नहीं लगेगा, तो लो में तो कहीं लिखवाओगे?
हाँ,
या मैं तुम्हें कुछ भी चीज कह रहा हूँ, तुम्हारे सामने बुक खोल के क्यों बैठा रहता हूँ मैं? मैं बुक खोल के इसलिए बैठा रहता हूँ कि तुम मेरी बातें मत मानो, इस किताब में जो लिखा है उसे मानो, ठीक है।
ठीक है।
तो कोई कुछ भी कह रहा है, किताब किस लिए है, ठीक है ना। मुझे नहीं पता तुम कमल साहू क्या पूछ रहे हो। चलो अब आगे चले, कौन सी सर्विस करें? एक सर्विस के लिए
डी आई गाड़ी है डी आई।
हाँ गाड़ी है तुम्हारी,
हाँ डी आई डी आई जो गाड़ी होती है ना सर।
डीआई कौन सी मुझे तो पता नहीं।
अ, एक रहता है ना सर जो C S P D C L में लगता है जिसमें उसका सामान।
भैया जी अभी अभी उड़ीसा वाली बात बता रहे हैं अपनी, उड़ीसा से हो ना तुम?
नहीं, छत्तीसगढ़ से।
अच्छा छत्तीसगढ़ से, अच्छा हाँ मेटाडोर बता रहे हैं सर ये। हाँ चलो डीआई गाड़ी है तुम्हारी, ठीक है।
हाँ हाँ। जी।
तो तुमने कहाँ लगा दी? सी C S P D C L में लगा दी।
C S P D C L में।
अब तो उसका रेट देख लो, अट्ठारह परसेंट होना चाहिए जो भी रेट होगा, ठीक है ना।
जी जी।
रेट मत पूछो मेरे आज टॉपिक कोई और सा है, तुम कुछ और पूछ रहे हो, ठीक है। अब दीपक शर्मा कह रहे हैं सर रेंट वाली करा दो, ठीक है ना। तो अब रेंट वाली सर्विस करें तो ऐसे एक एक सर्विस में, ऐसे एक एक सर्विस में लगभग एक घंटा लग सकता है। इसलिए हमने जो कल से जो बैच हो रहा है उसका दस घंटे की ड्यूरेशन तय करी है। उस बैच की जो ड्यूरेशन है वो दस घंटे की तय करी है, जिससे तुम्हें एक एक सर्विस समझा दे, ठीक है ना। अगर छोटी सर्विस होगी तो आधे घंटे में हो जाएगी, उससे छोटी होगी तो पंद्रह मिनट में। अब तुम्हें कौन सी बतानी है? रेंट की। कौन सी बतानी है? रेंट। आ जाओ। हाँ जी अटल सिंह हंसपाल जी, बुक में कोई गलती तो नहीं है? अटल सिंह हंसपाल जी, हाँ
नहीं अभी मैंने पूरी बुक देखी नहीं अभी मैंने।
अभी पूरी नहीं देखी, जिन जिन ने देखी है। गीता जी चलो अब आ जाओ रेंट की सर्विस।
Yes sir.
गलती तो नहीं है ना बुक में, बता देना पड़ गया, ठीक है ना।
नहीं सर, यस सर, पढ़ के बता देते हैं।
हाँ, जिन लोगों को बुक नहीं मिली, ठीक है ना, और पैसे भी दे दिए, उन्होंने दुखी मन से दिए थे इसलिए उन्हें नहीं मिली, उन्हें मिल जाएगी। कई लोगों की बुक जाके वापिस आ गई है, ठीक है। मैं तुमसे पहले ही कहता हूँ कि दुखी मन से मत दिया करो और बाद में मत दिया करो, ठीक है ना। एक तो बाद में नहीं देने पैसे, एक दुखी मन से नहीं देने, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। चलो अब आ जाओ तुम्हारे को। अब दीपक शर्मा कह रहे हैं अभी दिए है सर हमने तो, हाँ तो तुम्हें भी अब आएगी, ठीक है ना, ठीक है ना। अब तुम कहोगे सर कल से बैच मत करो, अगले हफ्ते से कर लो, है ना, ऐसा नहीं है, ठीक है। हाँ, इतने दिनों से बुक आ रही है, तुमने अभी तक ली नहीं, है ना। चलो अब आते हैं अगली सर्विस। अगली सर्विस हमारी क्या है? अर्जुन बैच में ले लिया ना रजिस्ट्रेशन, कितना डिस्काउंट है मैडम आज? हाँ डिस्काउंट लगा दिया है, ठीक है, ले लो फटाफट से। अर्जुन बैच में सब डिटेल में कराते हैं, ठीक है। चलो अब अगली सर्विस क्या है?
हाँ कपिल सर, ये एक चीज़ का खाली क्लैरिफिकेशन चाहिए कि अर्जुन बैच में अभी अपना जो चैप्टर चल रहा है वो तो मिड में चल रहा होगा, तो हम लोग अगर इनरोल कर
हाँ जी, मिड में नहीं है, मिड में नहीं है, अभी तीस परसेंट कोर्स कवर हुआ है, सत्तर परसेंट बाकी है, तो तीस परसेंट की रिकॉर्डिंग मिल जाएगी और डिस्काउंट में मिल रहा है, क्योंकि तुम्हारा
ओके ठीक, अभी हम लोग का क्या चैप्टर चल रहा है सर उसमें अपना अर्जुन के अंदर?
आज होगा Time of Supply, आज होगा Time of Supply,
ठीक है सर।
ठीक है, ठीक है ना। अब आते हैं, अब जब हम बात करेंगे, ठीक है ना, तो हम बात करेंगे रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी। इसका हेड क्या बनाया हमने? हमने इसका हेड बनाया रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, कि इमूवेबल प्रॉपर्टी की रेंटिंग के केस में RCM कैसे आएगा। तो हमारी RCM नोटिफिकेशन यही तेरह दो हजार सत्रह, ठीक है, टाइम टू टाइम अपडेट हुई है। इसमें एंट्री ऐड हुई फाइव डबल ए। कौन सी एंट्री नंबर ऐड हुआ? Five double A, renting of residential dwelling, page number thirty three पे निकाल लो अगर किसी ने नहीं निकाली है, ठीक है ना, अपनी बुक में पेज नंबर थर्टी, ठीक है ना। तो क्या कहता है कैटेगरी, ठीक है ना, तो इसे भी उसी फ्लो में पढ़ेंगे, इसे भी उसी फ्लो में पढ़ेंगे कि भाई RCM आएगा या एफसीएम आएगा, और फिर देखेंगे कि टैक्सेबल है या एग्जेम्प्ट। तो हमने क्या पढ़ा, service by way of renting of residential dwelling to a registered person. तो इन्होंने क्या बोला, अगर किसी रजिस्टर्ड पर्सन को, अब यहां पर समझना बात को, इन्होंने क्या बोला, RCM कब आएगा, जब वो रेजिडेंशियल ड्वेलिंग होगी, और किसे होगी, रजिस्टर्ड पर्सन को। दे कौन रहा होगा, कोई भी पर्सन, पर्सन कोई भी दे, हमें मतलब नहीं है। देनी किसे है सर्विस, रजिस्टर्ड पर्सन को देनी, ठीक है। RCM आने के लिए कंडीशन क्या है, वो जो तुमने प्रॉपर्टी दी है किराए पर वो रेजिडेंशियल ड्वेलिंग होनी चाहिए।
वो क्या होनी चाहिए? रेजिडेंशियल ड्वेलिंग। तो यहाँ पर कोई एनी पर्सन है, तो एनी पर्सन में उसका घर है, तो तुमने देखा होगा हमने घर की जो फोटो लगाई है, ये घर लग रहा है या ऑफिस लग रहा है? घर है ना, घर लग रहा है ऑफिस? बोलो। हाँ
घर।
हाँ घर है, क्योंकि तुम्हें समझाने के लिए ऐसी ऐसी पिक्चर लगाई है इसमें कि तुम कंफ्यूज मत हो। तो यहाँ पर RCM की ये ये देखो सौरभ कुमार, ये बिहार वाले कह रहे हैं ये ऑफिस है। बिहार में ऐसा होता है ऑफिस? है? हमारे दिल्ली में तो इसे घर बोलते हैं। हाँ? ठीक है, चल। तो ये हम बात क्या कर रहे हैं कि ये रेजिडेंशियल ड्वेलिंग होनी चाहिए। किसे होनी चाहिए? रजिस्टर्ड पर्सन को देनी चाहिए, तब इस पर RCM आएगा, ठीक है ना। अब ये कह रहे हैं रेजिडेंशियल ड्वेलिंग का क्या मतलब है? तो रेजिडेंशियल ड्वेलिंग कहीं पर भी डिफाइन नहीं है जीएसटी लॉ में। रेजिडेंशियल ड्वेलिंग कहीं पर भी जीएसटी लॉ में डिफाइन नहीं है, लेकिन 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 ड्वेलिंग जो हम नॉर्मल सेंस में लेते हैं, जहां पर हम लोग रहते हैं, जहां पर हम लोग रहते हैं, ठीक है ना। तो जहां पर कॉमन पार्लेंस में जहां पर भी रेजिडेंशियल अकोमोडेशन है, हम उसे रेजिडेंशियल ड्वेलिंग कहेंगे। लेकिन अगर कोई होटल है, अगर कोई मोटल है, इन है, गेस्ट हाउस है, कैंप साइट है, लॉज है, हाउस बोट है, ठीक है ना, इन्हें हम कभी भी रेजिडेंशियल ड्वेलिंग नहीं कहेंगे, ठीक है, इन्हें कभी भी रेजिडेंशियल ड्वेलिंग नहीं कहेंगे। अब यहाँ पर क्या कहता है, अब इसकी एग्जेम्पशन आ गई, ठीक है ना। पहले इन्होंने RCM लगा दिया, अब कह रहे भाई एग्जेम्पशन है। इन्होंने, मैंने कहा एग्जेम्प्ट क्या है, तो इन्होंने कहा भाई एंट्री नंबर बारह। तो इन्होंने क्या बोला, रेंटिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी, कौन सी कौन सी प्रॉपर्टी एग्जेम्प्ट है? तो उन्होंने बोला अगर रेंटिंग ऑफ रेजिडेंशियल ड्वेलिंग करोगे, use as residence, used as residence, कि तुमने घर किराए पर दिया, तुमने घर किराए पर दिया, किसे दिया, घर रेजिडेंस के लिए दिया, तो वो एग्जेम्प्ट हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर एक्सप्लेनेशन पढ़ लेते, ठीक है ना। अब मैं तुम्हें डायरेक्ट क्रक्स पे लेके चलता हूँ। ये हमने तुम्हारे को एग्जेम्पशन एंट्री के साथ बता दिया। पहली बात, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, purpose of renting residential use है। पर्पज ऑफ रेंटिंग क्या है, रेजिडेंशियल यूज है, ठीक है ना। एप्लीकेबिलिटी ऑफ RCM एंट्री, क्या RCM आएगा? Answer is yes. क्या RCM आएगा? Answer is yes. लेकिन अगर तुमने ये बी टू बी को सप्लाई करी, ठीक है ना, ये बी टू बी को सप्लाई करी तो ये एग्जेम्प्ट ही नहीं है, ठीक है ना। और अगर तुमने बी टू सी को सप्लाई करी, तो इस पर क्या RCM आएगा? आंसर इज नो. क्या आएगा? एफसीएम। और ये बी टू सी एग्जेम्प्ट, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ था, एग्जेम्पशन किसे दी गई थी, ठीक है ना, एग्जेम्पशन किसे दी गई थी, बी टू सी को। अब यहाँ पर एग्जाम्पल से बना लो कि तुम्हारा घर है, तुम्हारा घर है, तुमने किसी को किराए पर दे दिया, तुमने किसी को किराए पर दे दिया, तो वो वाली सर्विस वैसे एफसीएम में आ रही है लेकिन क्या है, एग्जेम्प्ट है। वैसे किसमें आ रही है, एफसीएम में आ रही है, लेकिन आगे चल के एग्जेम्प्ट हो गई तो हम उसकी बात करेंगे, ठीक है ना। और जो हमारी बी टू बी की सर्विस है, मतलब कि हमने घर किराए पर दिया, किसे दिया, किसी कंपनी को दिया, रेजिडेंस के लिए दिया, तो उस पर क्या एप्लीकेबल आ रहा है, RCM एप्लीकेबल हो रहा है, और वो एग्जेम्प्ट भी नहीं है, तो इस पर सिंपल RCM पे हो जाएगा, ठीक है। अब मान लो हम, ठीक है ना, ये रेजिडेंशियल वाला क्लियर हो गया या नहीं, रेजिडेंशियल वाला क्लियर हो गया या नहीं। अब मान लो रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी को कमर्शियल यूज के लिए दे दिया, प्रॉपर्टी हमारी घर की थी खुद, और हमने क्या दे दिया, कमर्शियल यूज के लिए। तो पहली बात ये बताओ, क्या ये एग्जेम्प्ट है? आंसर इज नो, क्योंकि एग्जेम्प्ट क्या था, एग्जेम्प्ट क्या था, एग्जेम्प्ट क्या था कि जब आप इसे रेजिडेंस के लिए यूज करोगे। अब आता है, ठीक है ना, क्या अगर ये बी टू बी सप्लाई होगी तो क्या RCM आएगा? आंसर इज यस, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था कि अगर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी दी जाएगी किराए पर, ठीक है ना, रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी दी जाएगी किराए पर किसे, रेजिडेंट रजिस्टर्ड पर्सन को। हम यूज नहीं देखेंगे, हम यूज नहीं देखेंगे, हम क्या देखेंगे कि किराए पर दे दिए तो उस पर RCM आ जाएगा, ठीक है ना, उस पर क्या आ जाएगा, RCM आ जाएगा। और अगर बी टू सी की सप्लाई होगी तो उस पर एफसीएम आ जाएगा। नीचे कमर्शियल यूज का है। अमृता जी ने पूछा है unregistered shop given on rent to registered person. अब इन्होंने कहा अनरजिस्टर्ड शॉप, तो जब इन्होंने बोला अनरजिस्टर्ड शॉप, अनरजिस्टर्ड शॉप कौन सी होती है? हाँ, अनरजिस्टर्ड शॉप किसमें पढ़ेंगे, रेजिडेंशियल में पढ़ेंगे या उसे कमर्शियल प्रॉपर्टी में पढ़ेंगे, किसमें पढ़ेंगे बोलो अमृता जी?
कमर्शियल कमर्शियल में सर।
कमर्शियल में पढ़ेंगे। और दी किसके लिए, यूज के लिए, कमर्शियल के लिए। एग्जेम्पशन तो कोई है ही नहीं, तो चाहे बी टू बी सप्लाई हो चाहे बी टू सी सप्लाई हो, दोनों पे एफसीएम आएगा। क्लियर है या नहीं? Is there any difference in treatment under commercial and industrial use? नहीं, कमर्शियल और इंडस्ट्रियल मेरे हिसाब से दोनों ही सेम है। मोहित जी, कमर्शियल और इंडस्ट्रियल मेरे हिसाब से दोनों ही सेम है। अब यहाँ पर आपका कोई क्वेश्चन हो तो बताओ, इस चार्ट को सामने रख के तुम सारे क्वेश्चन सॉर्ट आउट कर लोगे। बट अगर सप्लायर रजिस्टर्ड ना हो तो, इन्होंने कहा कौन से केस में सप्लायर रजिस्टर्ड ना हो दीपक शर्मा, कौन सा केस बताओ, केस बताओ कौन सा वाले की बात कर रहे हो, कौन से केस की बात कर रहे हो, फटाफट से बताओ, जल्दी बोलो।
बोलो जल्दी। सर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी माना अपने स्टाफ को रेंट पर रहने के लिए दे दी। इन्होंने कहा सर रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी है, हमने अपने स्टाफ को रेंट पर रहने के लिए दे दी, ठीक है ना। तो पहली बात आप ये बताओ, आप इसे क्या पढ़ोगे, आप इसे क्या पढ़ना पसंद करोगे? रेजिडेंशियल यूज पढ़ना पसंद करोगे या कमर्शियल यूज पढ़ना पसंद करोगे? आप इसे क्या पढ़ना पसंद करोगे? रेजिडेंशियल यूज पढ़ना पसंद करोगे या कमर्शियल यूज पढ़ना पसंद करोगे? क्या उस रेंट के खर्चों को पीएनएल में डालोगे? तो जब तुम उसे कमर्शियल यूज पढ़ना पसंद करोगे तो ट्रीटमेंट ऐसे चलेगा, और अगर तुम उसे रेजिडेंशियल यूज पढ़ना पसंद करोगे तो ट्रीटमेंट ऊपर वाला चलेगा, ठीक है। तो इसलिए मैंने तुम्हारे को चार्ट बनाकर हमने बता दिया कि किसमें क्या हो। अगर किसी का कोई क्वेश्चन और है, ठीक है ना, तो बताओ, ठीक है ना, नहीं तो हम आगे चलते हैं। हाँ जी, यहां तक किसी का क्वेश्चन है तो बताओ, ठीक है। तो RCM जितना आसान तुम समझते हो उतना आसान नहीं है। सर RCM आसान क्यों नहीं है? RCM आसान इसलिए नहीं है क्योंकि इसमें एग्जेम्पशन का तड़का लग जाता है, ठीक है। अब इन्होंने कहा sir profit and loss बहुत केस में जाएगा जी, प्रॉफिट एंड लॉस में तो हमेशा जाएगा ही अगर तुम अपने बिजनेस के लिए यूज कर रहे हो, ठीक है। अब ये कह रहे हैं सर कमर्शियल शॉप को रजिस्टर्ड डीलर को रेंट पर दे दी। अब इन्होंने कहा साहब कमर्शियल शॉप है, ठीक है ना, रजिस्टर्ड डीलर को रेंट पर दे दी और ओनर रजिस्टर्ड नहीं है, तो भाई सिंपल सी बात क्या, क्या उस पर RCM की कहानी आएगी? उस पर तो RCM है ही नहीं। RCM क्रिएट किस पे हुआ था? रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी पे। तो दीपक शर्मा, जब भी तुम RCM की एंट्री पढ़ोगे, लगाओगे RCM, तो पहले एंट्री तो पढ़ोगे कि किस पर आएगा किस पे नहीं आएगा। सब लोगों ने ले लिया एडमिशन? पहली बार मैं RCM को इतना डिटेल में पढ़ाऊंगा। सौरभ कुमार कह रहे हैं बिहार से मैंने ले लिया, चलो जिन्हें टाइम मैं आज लेंगे, गीता जी कह रही है आज लेंगे, ले लो मैडम।
हाँ जी।
और जिसने अभी तक अर्जुन बैच नहीं लिया वो ले लो। वो ये मत सोचो कि क्लास निकल गई है, क्योंकि तुम्हें अगला जीएसटी का नया बैच जो मिलेगा, ठीक है, वो कम से कम सितंबर अक्टूबर के बाद मिलेगा।
ठीक है ना। ये कह रहे सर आठ पीएम के बाद मिलता तो अच्छा रहता। अरे भैया लोगों को सोना भी तो होता है, ठीक है, खाना भी बनाना होता है। चलो अब हम अगली सर्विस पे चलते हैं, अब हम अगली सर्विस पे चलते हैं। चले अगली सर्विस पे। सर RCM मैंने तीन ईयर बाद लेट पे किया है, क्या इनपुट क्लेम मिल जाएगा? ठीक है ना, इसका ना आगे चल के डिटेल डिस्कशन है आशु जी, कि भाई आपने तीन ईयर बाद करा है तो ये देखना पड़ेगा कि तुमने जो तीन ईयर तीन साल बाद करा, जो तुमने तीन साल बाद करा वो तुमने RCM किस चीज पे करा, ठीक है ना, RCM किस चीज पे पे करा है वो सारी चीजें देखनी पड़ेगी। और उसमें डबल ओपिनियन है, उसमें डबल ओपिनियन है। हमने अपने अर्जुन बैच में आईटीसी के चैप्टर में ये चीज कराई है। हाँ भैया तुम्हारा कोई क्वेश्चन है किसी का? क्लोज करें तो RCM में कैसे किस एंट्री को समझना है, कैसे किस एंट्री को पढ़ना है, मैंने कोशिश करके तुम्हें बता दिया, लेकिन एक एक एंट्री को एग्जेम्पशन के साथ पढ़ना है, ठीक है ना। कैसे एग्जेम्पशन होती है, कैसे RCM होता है बता दिया। सारी एंट्रियों को चेक कर लो, अपने पी एंड एल को चेक कर लो और बुक को पढ़ लो, थोड़ा सा पढ़ने की हैबिट डाल लो, ठीक है ना। और अगर कल से आपको ज्वाइन करना है तो कल से कोर्स ज्वाइन कर लो, ठीक है ना। अगले संडे मैं उड़ीसा में हूँ, अनुगुल में, तो अगले संडे वेबिनार कोई पॉसिबल नहीं होएगा। उससे अगले संडे हम एक वेबिनार रखेंगे, टॉपिक मैंने डिसाइड कर लिया है, हम रखेंगे पूरा ई वे बिल पे, ई वे बिल पे और सेक्शन एक सौ उनतीस और तीस पे। यही मेरा सेशन नेक्स्ट संडे अनुगुल में, तो मैं सोच रहा हूँ वहां पर सेशन दूंगा तो सेशन तैयार ही रहेगा, तो अगले संडे आपको दे दूँ, ठीक है ना, अगले संडे आप लोगों को दे, ठीक है जी। तो अगर किसी ने एनुअल मेंबरशिप नहीं ली है तो एनुअल मेंबरशिप ले लो वेबिनार की, और अर्जुन नहीं लिया है तो अर्जुन ले लो, एकलव्य नहीं लिया है एकलव्य ले लो। अभी हम तीन बजे से बैठेंगे अर्जुन क्लास में, Time of Supply का चैप्टर करेंगे, और फिर सात से नौ में बैठेंगे एकलव्य बैच में। RCM की क्लास का टाइम क्या है? शाम को सात से नौ, मंडे टू फ्राइडे शाम को सात से नौ, मंडे टू फ्राइडे शाम को सात से नौ, ठीक है। चलो ओवर करें आज की क्लास।
Yes sir.
ओ हाँ जी समझ आया थोड़ा बहुत, ठीक है। चलो किसी का कोई डाउट नहीं हो, चलो ठीक है, ओके, टाटा बाय बाय।